Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और history की अपनी सीरीज़ में वर्ल्ड history का आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे colonialism को, राइट। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. अगर आप रेनेसांस नहीं समझेंगे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं समझेंगे, या जितने भी हमने वर्ल्ड history के टॉपिक कवर किए हैं, या उसके अलावा मॉडर्न history के जो टॉपिक कवर किए हैं, जितने भी टॉपिक मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, अगर आप उन सभी टॉपिक, टॉपिक्स को थॉरली फॉलो नहीं करोगे, सो आप नहीं समझ पाओगे मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी को पूरी एंटायरिटी में। आप नहीं समझ पाओगे कि किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर। हम कॉन्सेप्ट तैयार कर रहे हैं ताकि अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठें, भले ही अगर कोई वो एक दिवसीय एग्जामिनेशन हो या UPSC Mains लिखने की बात हो, हर एग्जामिनेशन के लिए जो है वो आपको मैं प्रिपेयर करूंगा, राइट। इसीलिए आपको थॉरली मेरे सभी सेशंस देखना बहुत ज़रूरी है। मेरे सेशंस को एक्सेस करने के लिए आपको studyiq के चैनल पर जाना पड़ेगा, वहां पर आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसके अलावा इस वीडियो के नीचे जो पिन्ड कमेंट है वहां पर भी प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। history सेशंस की एक्सेस कीजिए उस प्लेलिस्ट को और देखिए पिछले सेशंस, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि अगर आप थॉरली जो है वो फॉलो, फॉलो कीजिए उन सेशंस को, ठीक है। उसके अलावा अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि आपके कंफर्ट में आप घर में बैठ के आराम से जो है वो एक पूरा का पूरा कोर्स जो है वो सीएससी का फॉलो करें, सो मेक श्योर आप studyIQ के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें, क्योंकि इस, उस पर एक स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है जो कि थॉरली प्रिपेयर करवाएगा आपको सीएससी के लिए, राइट। उसमें 1300 से प्लस वीडियोज़ हैं, डेली करंट अफेयर अपडेट होता है और पूरा का पूरा पैकेज अवेलेबल है सीएससी से related. So make sure you check that out, the link is in the description of this video. So आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसा कि मैंने कहा कि हम colonialism समझेंगे, तो अगर आपने वर्ल्ड history के ना मेरे पिछले सेशंस फॉलो किए हैं तो colonialism के बारे में हमने एक बहुत ग्रेट डील जो है वो समझ ली है। काफ़ी सारी चीज़ें मैंने जो colonialism के बारे में आपको समझा दी है, लेकिन एक आज जो है वो एक थॉरो कोर, एक थॉरो जो है वो पूरा का पूरा टॉपिक हम colonialism पर ही लेते हैं, ठीक है। सो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, आज हम सबसे पहले इस मैप के माध्यम से मैं चाहता हूं कि आपके अंदर सबसे पहले एक जो है वो अंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो वर्ल्ड ट्रेड रूट्स के लिए, ठीक है। तो ये आप वर्ल्ड मैप देख पा रहे हैं, इस वर्ल्ड मैप में आप कॉन्टिनेंट्स देख रहे हैं, North America, South America, Africa, Europe, Asia, Indian subcontinent, China और फिर उस साइड जो है वो South East Asia and Australia वगैरह, ठीक है। ये सारे ज्योग्राफिकल रीजन आपको दिख रहे हैं। इसमें आप ध्यान से देखिए, दो तरह के ट्रेड राउट्स, दो कलर्स में आपको ट्रेड राउट दिख रहे होंगे, एक डार्कन ग्रीन है और एक थोड़ा सा लाइट ग्रीन है, ठीक है। तो अगर आप यहां पर साइड में लिखा हुआ देखेंगे, सो जो लाइट ग्रीन है वो तो है ट्रेड रूट, और जो डार्क एंड ग्रीन है जिसमें आगे एरो भी बना हुआ है, ये हैं आपके डोमिनेंट कैपिटल फ्लो, यानी पैसा कहाँ से कहाँ फ्लो हो रहा है। और उसके अलावा जो है वो मेन कॉलोनियल ट्रेड पोर्ट भी है। ठीक है, सो मैंने आपको बैकग्राउंड में चलते हैं रेनेसांस का पीरियड। रेनेसांस से क्या हुआ, साइंटिफिक टेम्पर डेवलप हुआ, साइंटिफिक टेम्पर से साइंटिफिक इन्वेंशंस या डिस्कवरीज हुई, तो उससे क्या हुआ, ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हुई। तो ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज कहाँ कहाँ है, ध्यान से देखिए। नेसेसिटी क्या थी, मैंने आपको बताया कि साउथ ईस्ट एशिया और भारत के लिए डायरेक्ट जो है वो सी रूट चाहिए। तो डायरेक्ट सी रूट ढूँढने की होड़ में जो यूरोपियंस हैं वो निकले तो थे इंडिया के लिए रास्ता ढूँढने, लेकिन उनको मिल गया क्या, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। ठीक है, उसके अलावा उनको जो है वो केप ऑफ गुड होप के रास्ते इंडिया और फिर उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया के लिए भी डायरेक्ट ट्रेड रूट मिल गया। ठीक है, तो जो ट्रेड रूट ढूँढने की जो होड़ थी वो तो उनकी हो गई कंप्लीट। ट्रेड रूट मिले उन्हें। अब देखिए उन ट्रेड रूट्स पे, इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स देखिए कहाँ से हैं। यूरोप से नॉर्थ अमेरिका, यूरोप से साउथ अमेरिका, यूरोप से अफ्रीका, उसके अलावा नॉर्थ अमेरिका से यूरोप और अफ्रीका, साउथ अमेरिका से भी यूरोप और अफ्रीका, उसके अलावा यूरोप से अफ्रीका के रास्ते साउथ ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में इंडिया भी आ जाएगा, राइट। और एक ये ट्रेड रूट मैंने आपको बताया है, इंडिया से पर्शियन गल्फ और रेड सी के रास्ते फिर करीब मेडिटेरेनियन के रास्ते जो है वो यूरोप में ट्रेड जाता है। और यही पहले इसी ट्रेड रूट पे पहले कंट्रोल था बेजेंटीन एम्पायर का। और जब ऑटोमन एम्पायर ने ये ट्रेड रूट बेजेंटीन एम्पायर से छीन लिया, तब क्रिश्चियन जो वर्ल्ड है, जो क्रिश्चियन कंट्रीज हैं, उनके लिए एक दूसरा ट्रेड रूट ढूंढना जो है वो इंपॉर्टेंट हो गया। हेंस द ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, मैंने पहले ही जो है वो वेल डिफाइन कर दी है इन चीज़ों को। आज हम देखते हैं कि पैसा कहाँ से कहाँ फ्लो कर रहा था। ठीक है, सो जैसा कि मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया कि जब जो शुरुआती ट्रेड शुरू हुआ तो जो शुरुआती मर्चेंट्स हैं उनकी जो उन्होंने जो पॉलिसी फॉलो करी, that was the policy of mercantilism. And according to the policy of mercantilism you have to increase export and decrease import. यानी कि यूरोप से एक्सपोर्ट बढ़ेगा और यूरोप में इंपोर्ट घटेगा। अगर आप एक्सपोर्ट ही किए जा रहे हैं सो दैट मीन्स आप इकट्ठा कर रहे हैं प्रेशियस मेटल्स को। ठीक है, सो इसका मतलब ये है कि ये जो करेबियन है, मैं मैक्सिको देख रहे हैं आप, मैक्सिको करेबियन वाला जो रीजन है, यहाँ के जितने भी कॉलोनीज हैं या जो साउथ अमेरिका की जितनी भी कॉलोनीज हैं, यहाँ से जो भी कैपिटल क्रिएट हो रहा है, पैसा क्रिएट हो रहा है, उसका इन्फ्लक्स कहाँ होगा, यूरोप में होगा। ठीक है, उसके अलावा देखिए दो चीजें आपको समझनी है। ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले का मैप है।
तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले जो शुरुआती यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनियाँ थी वो साउथ ईस्ट एशिया से क्या ले जा रही थी, साउथ या इंडिया या साउथ ईस्ट एशिया से वो तैयार सामान ले जा रही थी, क्योंकि अभी तक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का इतना जो है वो बूम नहीं था, और जो हैंडलूम है वो इंडिया का ज़्यादा बेटर था एज कंपेयर टू, और मैच्योर्ड और बहुत एक्स्ट्रावेगेंट आप कह सकते हैं, बहुत लग्जूरियस हैंडलूम था इंडिया का। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो कैपिटल का फ्लो है वो इंडिया में, इंडिया के लिए है, ठीक है। देख रहे हैं आप, जितना भी सी रूट है वहां से जो कैपिटल है वो घूम फिर के इंडिया में आ रहा है। तो शुरुआती फेज में इंडिया ने इंपोर्ट, इंडिया ने एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा किया और इंपोर्ट भी किया, ऐसा नहीं था कि इंपोर्ट नहीं था, इंपोर्ट भी था, लेकिन एक्सपोर्ट ज़्यादा था इंडिया से, ठीक है। किसके माध्यम से, किन के माध्यम से? जो भी ट्रेडिंग कंपनियां थी, जो भी ईस्ट इंडियन कंपनियां थी, भले ही वो फ्रेंच हो, पोर्तुगीज हो, डच हो और इंग्लिश हो, राइट। लेकिन यही, यही ट्रेंड धीरे धीरे बदला। मैंने आपको बताया ना, धीरे धीरे जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ब्रिटेन में आता गया, थ्योरी ऑफ मर्केंटिलिज्म उनकी स्ट्रांग होती गई, इंपोर्ट उन्होंने घटा दिया और एक्सपोर्ट उन्होंने बढ़ा दिया। और जब उन्होंने एक्सपोर्ट बढ़ाया, ठीक है, तो जो ट्रेड का इन्फ्लक्स है वो चेंज हो गया और जो ट्रेड का इन्फ्लक्स है वो यूरोप की तरफ बढ़ गया और ख़ास तौर पे ब्रिटेन की तरफ। वो भी एक अलग मैप के माध्यम से आपको समझाऊंगा, बट this is, ये शुरुआती है, बिल्कुल शुरुआती मैप है, फिफ्टीन सेंचुरी से लेकर सेवनटीन सेंचुरी के एंड तक, या एटीन, नाइनटीन सॉरी not seventeen, लेकिन एटीन सेंचुरी के एंड तक, ठीक है, और नाइनटीन सेंचुरी के शुरुआती दशकों में, यानी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 1820 से पहले की बात है, सीधी सीधी मान लीजिए आप, ठीक है। सो यहां पर आप क्लियरली इस मैप के माध्यम से हमें ट्रेड रूट जो है वो एस्टेब्लिश कर रहे हैं। तो मैंने आपको बताया ही है, साउथ ईस्ट एशिया, इंडिया जो है वो देख रहे हैं आप, ईस्ट एशिया और वेस्ट एशिया के बीच में कनेक्टर का काम करता है। तो इंडिया का जो पेनिनसुला है, उसकी जो प्रोट्रूडेंस है इंडियन ओशियन में, वो उसको एक कनेक्टर की भूमिका देती है। प्लस इंडिया खुद भी बहुत सारी चीज़ें प्रोड्यूस कर रहा है, तो दोनों प्रॉफिट्स हैं। Similarly Atlantic Ocean trade and Indian Ocean trade के बीच में जो है वो अफ्रीका क्या है, एक पेनिनसुलर पार्ट है, और जिसके पास वेस्टर्न अफ्रीका और सदर्न अफ्रीका और ईस्टर्न अफ्रीका में कॉलोनीज हैं, वो इस प्रोट्रूडेंस का फायदा जो है वो ट्रेड, यानी कि अटलांटिक ओशियन के ट्रेड को वो कनेक्ट कर सकता है इंडियन ओशियन के ट्रेड से, ठीक है। और हम भली भांति जानते हैं कि इंग्लैंड ने या ब्रिटेन ने सात साउथ अफ्रीका वाली कॉलोनी जो है वो अपने कंट्रोल में रखी हुई थी। सो यहां पर इस पहले मैप से आपने ट्रेड रूट समझ लिया। ये, ये वाला मैप हम ऑलरेडी काफी बार जो है वो डिस्कस कर चुके हैं, है ना। हम ट्रेड रूट्स जो है वो अच्छी तरह जानते हैं, तो ये चीज़ आप अच्छे से समझते हैं। लेकिन इस ट्रेड रूट के माध्यम से मैं बताना चाहता हूं कि कहां कहां पर कॉलोनीज हो सकती हैं, ठीक है। सो कॉलोनीज कहां कहां पर होंगी देखिएगा।
सो नॉर्थ अमेरिका में खासकर करेबियन, और मैंने बोला ना नॉर्थ अमेरिका में भी जो ईस्टर्न कोस्ट लाइन है यहाँ पर कॉलोनी होगी, इंपॉर्टेंट कॉलोनी। दूसरा ट्रेड, जहाँ पर ट्रेड रूट है ना उसी के हिसाब से देखिएगा वहाँ पर ही कॉलोनीज हुई। देखिए क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि यूरोपियन गए जहाँ पर भी और जाते ही उन्होंने कॉलोनीज एस्टेब्लिश कर ली, ऐसा तो नहीं हुआ ना, ठीक है। पहले वो कुछ समय के लिए वहाँ रहे, पहले वो एज अ ट्रेडिंग कंपनी वहाँ रहे, जैसे भारत में हुआ। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी 1608 में आई और उन्होंने अपने रंग जो है वो 1740 के बाद दिखाने शुरू करे, ठीक है। सो आप मान सकते हैं कि लगभग डेढ़ सौ साल, डेढ़ सौ साल के लगभग जो है वो डॉर्मेंट रहे, वो बिल्ड करते रहे अपने आप को। सो इसी तरह का कुछ कैरेक्टरिस्टिक जो है वो हर जगह दिखा, हर जो है वो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी का, कि शुरुआत में उन्होंने बिजनेस अपना जो है वो मार्केट एस्टेब्लिश किया, शुरुआत में इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन किया और फिर पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन किया, फिर जो है वो अपने आप को एक पॉलिटिकल शक्ति के रूप में एस्टेब्लिश किया। It was a gradual process that took some time, ठीक है। एंड ये जो मैप है वो उस प्रोसेस का है कि ये मैप जो है वो एस्टेब्लिश करता है कि ट्रेड रूट कौन-कौन से थे और जहाँ पर धीरे-धीरे कॉलोनीज एस्टेब्लिश हुई। तो यहाँ पर आप कॉलोनीज देखिए, सबसे पहले तो India, south, south east Asia में इंडिया प्रोमिनेंट कॉलोनी हो गई। साउथ ईस्ट एशिया के जितने भी देश हैं, ठीक है, मलाया है, इंडोनेशिया है, वियतनाम है, लाओस है, ये सारे जो हैं वो कॉलोनाइज होंगे, फिलीपींस, जावा वगैरह, ठीक है। उसके अलावा साउथ अमेरिका में कॉलोनीज एस्टेब्लिश होंगी, जो कोस्टल लाइन हमें यहाँ पर दोनों साइड, साउथ अमेरिका की ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट दोनों साइड हमें कॉलोनीज देखने को मिलेंगी। उसके अलावा ये जो सेंट्रल अमेरिका, मेहिको, मेक्सिको वाला जो पार्ट है और जो कैरेबियन आइलैंड्स वाला है, ये हेविली कॉलोनाइज्ड होंगे, ठीक है। अफ्रीका में और कहाँ कहाँ पर, अफ्रीका के जो तटीय क्षेत्र हैं ये हेविली कॉलोनाइज्ड होंगे, क्योंकि जो मेनलैंड अफ्रीका है वहाँ पर ट्राइबल रीजन है और मोस्टली जो है वो वहाँ पर रेगिस्तान है, क्योंकि जो नॉर्दर्न अफ्रीका है वो तो पूरा का पूरा सहारा है, बंजर है। तो जो अफ्रीकन कोस्टल लाइन है इसकी इंपॉर्टेंस बन जाती है। अफ्रीका में धीरे धीरे जो है वो मेनलैंड अफ्रीका भी कॉलोनाइज होगा, लेकिन शुरुआत में कोस्टल लाइन जो है वो हमें कॉलोनाइज होती हुई नजर आएगी, ठीक है। तो और चाइना हो गया, देखिए चाइना में भी, चाइना के लिए देखिए, चाइना में बाल्टिक रीजन से यानी यूरोप से भी जो है वो क्या आ रहा है, कैपिटल का फ्लक्स हो रहा है। भारत से भी कैपिटल का फ्लक्स हो रहा है, साउथ ईस्ट एशिया से भी चाइना में कैपिटल का फ्लक्स हो रहा है। क्यों? क्योंकि चाइना कर रहा है एक्सपोर्ट। क्यों कर रहा है एक्सपोर्ट? क्योंकि चाइना ने, चाइना में बहुत सारी चीज़ें जो है वो जल्दी डेवलप हो गई। कागज चाइना में इन्वेंट हुआ, पेपर का, ठीक है। उसके अलावा गन पाउडर का इन्वेंशन चाइना में हुआ।
जो कंपास होता है उसका इन्वेंशन चाइना में हुआ। और भी बहुत सारे इन्वेंशंस चाइना में हुए जिनका श्रेय जो है वो वेस्टर्न फिलोसफर्स और मतलब एस्ट्रोनॉमर्स और या वेस्टर्न जो भी मतलब कि साइंटिस्ट रहे हैं उन्होंने ले लिया उसका श्रेय। अदरवाइज चाइना ने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पाइनियर भी करी हैं, बहुत सारी साइंसेज लाइक competitive examinations जिन सब की हम तैयारी कर रहे हैं उसका पाइनियर जो है वो कौन रहा है? चाइना। सो, इसी से हमें पता चलता है कि चाइना में कैपिटल का इन्फ्लक्स है क्योंकि चाइना बहुत पहले से ही प्रोड्यूसर रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है कि चाइनीज जो वोयाजर्स हैं वो या जापानीज या इस तरह मतलब ईस्टर्न एशिया के जो वोयाजर्स हैं उन्होंने बहुत पहले ही यूरोपियन से पहले ही नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के लिए सी रूट्स ढूंढ लिए थे, यानी पैसिफिक पार करने की उन्होंने स्थिति जो है वो डेवलप कर ली थी। लेकिन उनको ज़रूरत नहीं थी इतनी, क्योंकि उनको मेनलैंड एशिया से, साउथ ईस्ट एशिया से इतना पैसा आ जा रहा था कि इतना लंबा पैसिफिक पार करके ट्रेड करने की उनको कोई आवश्यकता नहीं थी, तो उन्होंने ज़्यादा जोर नहीं दिया। यूरोप को ज़रूरत थी, है ना, जो क्रिश्चियन कंट्रीज हैं, इसीलिए तो पोप ने स्पेन और पोर्तुगाल के वोयाजर्स को, वहाँ के शासक को जो है वो मोटिवेट किया कि आपको हम जो है वो ब्रेन पावर प्रोवाइड करते हैं, आपको हम जो है वो वेनिस के, जिनोवा के मर्चेंट्स प्रोवाइड करते हैं, आपको हम कैपिटल देते हैं, आप जाइए कॉलोनीज एस्टेब्लिश कीजिए, आप जाइए ट्रेडिंग रूट ढूंढिए, सबसे पहले कॉलोनीज एस्टेब्लिश कीजिए और क्रिश्चियनिटी को बढ़ाइए, आपको हम क्रिश्चियनिटी को आगे बढ़ाने का जो है वो बीड़ा आपको सोचते हैं। पुर्तगाल और स्पेन को दिया गया, ठीक है, ब्रिटेन को नहीं दिया गया, शुरुआत में पुर्तगाल और स्पेन को दिया गया। इसीलिए हमें दिख, इसीलिए हमें पत, ये दिखता है कि पोर्टुगल ने सबसे पहले कॉलोनाइजेशन शुरू किया। पोर्टुगल की ब्लू वाटर पॉलिसी मुझे बताएंगे किस गवर्नर की, पुर्तगाली किस गवर्नर की थी ब्लू वाटर पॉलिसी, उसके तहत उन्होंने ये पूरा का पूरा अटलांटिक और इंडियन ओशियन का जो, जो ट्रेड है, ओशियनिक जो ट्रेड है, वो पुर्तगाल के कंट्रोल में रहा काफ़ी लंबे समय तक। ठीक है, तो इस मैप के माध्यम से आपको जो सबसे पहली चीज़ एस्टेब्लिश करनी है वो है कि एंशिएंट से लेकर मेडिवल और अर्ली मॉडर्न पीरियड तक के ट्रेड रूट हमें कौन-कौन से हैं, land as well as sea. ठीक है, तो लैंड में कौन से, भारत से लेकर अरेबियन कंट्रीज से लेकर और चाइना से जो पूरा सिल्क रूट है ये, और फिर उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया से भारत आता है, और फिर भारत से गल्फ ऑफ पर्शिया और रेड सी के रास्ते मेडिटेरेनियन पहुंचता है, और फिर यूरोप में एक ये पूरा का पूरा ट्रेड रूट। ठीक है, और फिर उसके बाद जो यूरोपियंस ने खोजा अटलांटिक ट्रेड रूट, और जो अटलांटिक ट्रेड रूट है वो इंडियन ओशियनिक ट्रेड रूट से कैसे कनेक्ट हुआ, और शुरुआत में कैपिटल का फ्लो किस तरह भारत और चाइना में जा रहा है। ये दो, भारत, चाइना और अन्य साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज, ये प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, धीरे धीरे ये कंज्यूमर्स में कैसे कन्वर्ट हुए, ठीक है, तो इस सबसे पहले जो मैप है, हमने इस पहले मैप के माध्यम से ट्रेड रूट एस्टेब्लिश कर लिए। तो बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, मैं साइड हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट लेना आपको स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अदर आप, अदरवाइज आप गूगल पे सर्च करेंगे मैप आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। सीधा सर्च कीजिएगा मेजर ट्रेड फ्लोज जो है वो मैप आपको मिल जाएंगे, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। सर्च किया कीजिए, इमेजेस के माध्यम से पढ़ना शुरू कीजिए, बहुत फायदेमंद रहता है, ठीक है। अब ये सबसे पहले मैप पे हमने एस्टेब्लिश, एस्टेब्लिश किया कि इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स कौन-कौन से हैं। सो जो पैसिफिक ओशियन का ट्रेड रूट है इसकी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है क्योंकि पैसिफिक ओशियन बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर गुम होने के चांस बहुत है। और पैसिफिक ओशियन बहुत खतरनाक भी है बड़ा होने के बावजूद, तूफान वगैरह बहुत आते रहते हैं और मतलब समझ रहे हैं लंबे समय तक समंदर में रहना जो है वो खतरनाक रहता ही है। सो इसीलिए अटलांटिक और इंडियन ओशियनिक ट्रेड रूट जो है वो बूम किया सबसे ज़्यादा, ठीक है। और ट्रेड रूट आप देख रहे हैं साउथ ईस्ट एशिया के, इंडिया से इंडिया जो है वो कनेक्ट कर रहा है ईस्टर्न एशिया और वेस्टर्न एशिया के ट्रेड को, अफ्रीका कनेक्ट कर रहा है किसको, अटलांटिक ओशियन और इंडियनिक ओशियन ट्रेड को, और उसके अलावा North America, South America, Africa और यूरोप का जो ट्रेड है, ये सारी चीज़ें आपको इस मैप के माध्यम से पता चल रहा है। प्लस ज़मीनी मार्ग में देखिए, ज़मीनी मार्ग में इंडिया और चाइना से होने वाले ट्रेड की इंपॉर्टेंस है और किसी भी ज़मीनी ट्रेड रूट की कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। सबसे ज़्यादा कैपिटल प्रोड्यूस करने वाला जो ज़मीनी ट्रेड रूट है वो साउथ ईस्ट एशिया से यूरोप को कनेक्ट करने वाला है या चाइना से यूरोप को कनेक्ट करने वाला, हेंस द सिल्क रूट जो है वो सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल थ्रू आउट history, सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल जो ट्रेड रूट, जो ज़मीनी ट्रेड रूट रहा है मेडिवल और अर्ली मॉडर्न पीरियड्स में, वो रहा है आपका सिल्क रूट। एंशिएंट टाइम से ही चले आ रहा है वैसे तो, ठीक है। खैर यहाँ पर हमने ट्रेड रूट्स एस्टेब्लिश कर लिए। अब देखते हैं कि शुरुआत में जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, देखिए इस नेक्स्ट मैप के माध्यम से, शुरुआत में जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उन्होंने जो ट्रेड रूट पहले एस्टेब्लिश किए, अब धीरे-धीरे जो ट्रेडिंग पॉइंट्स थे उन ट्रेडिंग पॉइंट्स पे उन्होंने किस तरह कॉलोनीज को एस्टेब्लिश किया। तो इस मैप के माध्यम से आपको जितनी भी यूरोपियन, मेजर यूरोपियन कंट्रीज हैं उनकी कॉलोनीज नजर आएंगी। इनमें से जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं, स्पेन, पोर्टुगल, फ्रांस और ब्रिटेन, ये चार मुख्य कंट्रीज हैं, स्पेन, पोर्टुगल, फ्रांस और ब्रिटेन, और उसके अलावा डच। ये पांच ऐसी कंट्रीज हैं जिनकी कॉलोनीज के बारे में आपको पता होना चाहिए कि किसकी कॉलोनी कहाँ है। बाकी लिस्ट तो बहुत लंबी है, ठीक है, लिस्ट बहुत लंबी है, तो आप जो है वो इस लिस्ट को अपने ध्यान में रखिएगा। लेकिन जो रंग मैं आपको बता रहा हूं ना इंपॉर्टेंट है, वो है इसमें से देखिए पिंक रंग, पिंक कलर की जो कॉलोनीज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ब्लू कलर की जो कॉलोनीज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रीन कलर की जो कॉलोनीज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और येलो कलर की जो कॉलोनीज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो पिंक कॉलोनीज हैं, देखिए इंडिया दिख रहा है आपको पिंक, तो क्लियरली आप समझ गए कि ब्रिटेन है हमारी पिंक वाली कॉलोनीज, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है किसी स्पेसिफाइड टाइम पीरियड में नहीं है ये, ये थ्रू आउट जितना भी colonialism का जो पीरियड रहा उसमें किस कंट्री ने कितना मैक्सिमम एक्सटेंट जो है वो एक्वायर कर सका उसका मैप है। सो बेसिक आपको आइडिया देने का है। ये मत सोचिएगा कि मतलब इत-, ब्रिटेन को तो छोड़ना भैया, कनाडा को जो है वो, कनाडा फ्रांस को छोड़ना पड़ा था तो कनाडा क्यों नहीं दिखाया फ्रांस के पास, ठीक है। या, अ, ब्रिटेन से जो है वो थर्टीन कॉलोनीज तो हट गई थी तो यूएस का क्यों नहीं है यहाँ पे। तो ये अर्ली कॉलोनिस्ट का है, ठीक है, यूरोपियन कॉलोनिस्ट का है खास, खास तौर पर। सो यहाँ पर आप जो सबसे पहले ब्रिटेन का देखते हैं, ठीक है। सो ब्रिटेन के आप देख रहे हैं नॉर्थ अमेरिका में, और जो ईस्ट कोस्ट है नॉर्थ अमेरिका, कनाडा, कनाडा का आर्कटिक रीजन, और जो ईस्ट कोस्ट है नॉर्थ अमेरिका का वो एक्वायर किया है किसने, ब्रिटेन ने, ठीक है। साउथ अमेरिका में ये आपको थोड़ा सा ब्राजील के ऊपर जो ब्रिटिश गुयाना वाला जो एरिया है, ये ब्रिटेन छोटा सा एक जो ज्योग्राफिकल पैच है ये, यानी कि साउथ, साउथ अमेरिकन ट्रेड में भी अपना हाथ जो है वो थोड़ा सा जमाया हुआ है ब्रिटेन ने। करेबियन वाले रीजन में बहुत थोड़े थोड़े आइलैंड्स ब्रिटेन के पास हैं, ठीक है, ऐसी बात नहीं है, करेबियन वाले रीजन में भी ब्रिटेन के पास आइलैंड है। अफ्रीका में देखिए, अफ्रीका में मैंने बोला ना अफ्रीका की इंपॉर्टेंस क्या है, अफ्रीका की इंपॉर्टेंस है कि अफ्रीका से आपका एटलांटिक और इंडियनिक ओशियन ट्रेड कनेक्ट हो रहा है, पहली बात तो। और दूसरी चीज, अफ्रीका से नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और साउथ अमेरिका का ट्रेड कनेक्ट हो रहा है। सो दैट मीन्स ये जो ईस्टर्न अफ्रीका का जो प्रोट्रूडेंस है, यहाँ पर जिसके पास जो है वो पोर्ट होंगे, प्लस साउथ अमेरिका में जिसके पास पोर्ट होंगे, उसका जो है वो गेम सेट हो जाएगा। तो आप देख लीजिए पिंक जो है वो आपको दिख जाएगा ईस्टर्न अमेरिका में भी, ठीक है, और पिंक जो है वो आपको सदर्न अमेरिका में भी दिख रहा है। पिंक हम आप पिंक सॉरी नॉट ईस्टर्न लेकिन western, not and not even America, it's Africa, right, मैंने गलत बोल दिया। पिंक जो है वो आपको वेस्टर्न अफ्रीका में भी दिख रहा है, ठीक है, पिंक आपको सदर्न अफ्रीका में भी दिखेगा और पिंक आपको ईस्टर्न अफ्रीका में भी दिख रहा है। तो अफ्रीका के ये तीनों मेन पॉइंट जो है वो कवर कर रखे हैं किसने, ब्रिटेन ने, है ना। और उधर बिल्कुल कोने में साउथ ईस्ट एशिया से नीचे जो है वो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी अपने कंट्रोल में किया है किसने, ब्रिटेन ने। तो ये तो ब्रिटेन की कॉलोनीज हैं, हमने एस्टेब्लिश करी, और ये हम भली भांति जानते ही हैं। देखिए अरेबिया में ईडन, यमन, ठीक है, और उसके अलावा इराक जो है वो ब्रिटेन के पास रहा, और इंडियन सब कॉन्टिनेंट, भारत, पाकिस्तान, सीलोन, बर्मा, ये चारों जो है वो, उसके अलावा बांग्लादेश वगैरह सब किसके पास रहा, ब्रिटेन के पास। साउथ अफ्रीका और ये जो वेस्टर्न अफ्रीकन जो पोर्ट सिटीज़ हैं ये भी ब्रिटेन ने अपने कंट्रोल में करी। तो इसकी इंपॉर्टेंस आज ही, आज ही के टॉपिक में ये जो वेस्टर्न, वेस्टर्न जो एशिया, वेस्टर्न अफ्रीकन जो पोर्ट सिटीज़ है ना, इन ये कंट्रोल में रहना क्यों ज़रूरी है, आज मैं आपको आगे समझाऊंगा सब ये, ठीक है।
उसके अलावा दूसरा देखिए ये ब्लू वाली, ठीक है, तो ये जो ब्लू वाली है ये क्लियरली आप देख पा रहे हैं, ये सब है किसकी, फ्रेंच कॉलोनीज है, ठीक है। सो फ्रेंच कॉलोनीज देखिए कहाँ कहाँ है, तो फ्रेंच लोगों ने अफ्रीका को पकड़ा हुआ है। जो मेन चीजें हैं वो क्या क्या है, ठीक है, अफ्रीका पे होनी चाहिए, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में होनी चाहिए, इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया में अपनी कॉलोनीज होनी चाहिए, यूरोपियन का ये मानना था, ठीक है। तो देखते हैं कहाँ कहाँ पर है। सो नॉर्थ अमेरिका में देखिए 13 कॉलोनीज के बाद जो बीच वाला मेनलैंड वाला एरिया है ये फ्रांस के कंट्रोल में। कनाडा एक समय पे था, 1763 के बाद कनाडा जो है वो छोड़ना पड़ा। उसके बाद साउथ अमेरिका में देखिए जो हल्का सा पिंक पार्ट है ब्राजील के ऊपर, उससे उसके साइड में आपको ब्लू छोटा सा जो है वो एरिया आपको दिख जाएगा, ये फ्रांस के कंट्रोल में। दैट मीन साउथ अमेरिका में भी छोटी सी जो है वो कॉलोनी फ्रांस के पास थी। उसके अलावा करेबियन में मैंने आपको बताया हयाती, पिछले सेशन में बताया मैंने आपको, ठीक है, वो भी फ्रांस के पास थी। अफ्रीका में आप देख लीजिए मेनलैंड अफ्रीका जो है वो सहारा वाला काफ़ी बड़ा रीजन फ्रांस के पास है, ठीक है। अब देखिए जहां तक बात रही अटलांटिक ट्रेड को एशियाटिक या इंडियन ओशियनिक ट्रेड से कनेक्ट करने के लिए, और जो जो काम साउथ अफ्रीका कर रहा है वही सेम काम मेडागास्कर, मेडागास्कर भी कर रहा है। और देख लीजिए मेडागास्कर, यूनियन आइलैंड, मॉरिशियस किसके कंट्रोल में है, सब फ्रांस के कंट्रोल में, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है, स्ट्रेटेजिक पोजीशन है साउथ अफ्रीका में, जो कि अटलांटिक ट्रेड को इंडियन ओशियनिक ट्रेड से कनेक्ट करती है। और किसके कंट्रोल में, एफ, अ, मतलब ब्रिटेन ने भी अपने कंट्रोल में रखा है और फ्रांस ने भी, दोनों जानते हैं। और उस साइड देखिएगा वियतनाम, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस वगैरह वो सब जो है वो किसके कंट्रोल में, फ्रांस के। वो भी गोल्डन लैंड है, वहाँ से अफीम निकलती है बहुत बड़े लेवल पर, आज भी बहुत बड़े लेवल पर वहाँ से अफीम निकलती है, ठीक है। उसके अलावा और भी मतलब स्लेव आपको मिल जाता है, मसाले, बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं वहाँ से, तो वो भी फ्रांस ने अपने कंट्रोल में किया है। और उसके बाद लास्ट में देखिएगा पापुआ न्यू गिनी के ऊपर, वो भी लास्ट में, यानी कि साउथ ईस्ट एशिया के कोने में आपको वहाँ पर भी नजर आ जाएगा फ्रेंच कंट्रोल। नेक्स्ट देखते हैं, अब आता है आपका ग्रीन वाला रीजन। ग्रीन वाला जितना भी रीजन है ये पुर्तगाल के कंट्रोल में है। यूरोप में देख रहे हैं ना आप, यूरोप में देखिए पुर्तगाल ग्रीन है, ब्राजील ग्रीन है, ठीक है। तो ब्राजील पूरा का पूरा किसके कंट्रोल में था, पुर्तगाल के। और आज जो है वो ये पूरी की ब्राजील के लोग जो है वो पोर्तुगीज भाषा बोलते हैं, ठीक है। उसके अलावा देखिए अफ्रीका में अगर सदर्न टिप नहीं मिल सकती तो दोनों साइड जो है वो पोर्ट सिटीज कंट्रोल कर ली अफ्रीका में, किसने, पुर्तगाल ने। और साउथ ईस्ट एशिया में तो बहुत ही छोटी सी कॉलोनीज जो है वो पुर्तगाल के पास अवेलेबल है, लेकिन इंपॉर्टेंट पोर्ट्स पकड़े हुए हैं ना, ठीक है। Central American, South American, African port भी पकड़े हुए हैं और साउथ ईस्ट एशिया भी। सो दैट मीन्स जो कॉलोनाइजेशन वाला गेम है वो पुर्तगाल ने बढ़िया खेला हुआ है। और अब देखिए येलो वाला पार्ट, येलो वाला पार्ट है आपका स्पेनियार्ड्स का, स्पेन का।
सो नॉर्थ अमेरिका में जो प्रेजेंटली मैक्सिको, टेक्सास और ये जो कैलिफोर्निया वाला जो पूरा रीजन है, ये पूरा स्पेन के कंट्रोल में था। साउथ अमेरिका में अर्जेंटीना, पेरू, कोलंबिया, ये सारा जो पूरा रीजन है, यानी कि, यानी कि आप ये मान सकते हैं कि जो वेस्ट कोस्ट है नॉर्दर्न अमेरिका का भी, और जो वेस्ट कोस्ट है पूरा का पूरा सदर्न अमेरिका का, वो सारा किसके कंट्रोल में? स्पेन के कंट्रोल में। ठीक है, तो अगर ये सारा स्पेन के कंट्रोल में है तो और उसके अलावा देखिए वहाँ पर तो स्पेन जो है वो बेसिकली पैसिफिक ओशियन का जो ट्रेड है, देख रहे हैं आप, अगर वेस्ट कोस्ट स्पेन के पास है तो स्पेन ने पैसिफिक ओशियन वाला ट्रेड अपने कंट्रोल में किया हुआ है। सो अगर इस साइड उसके पास कॉलोनी होंगी तो दुनिया में घूम के जाओगे तो एशिया के साइड भी होंगी। तो आप देख रहे हैं चाइना के नीचे भी कुछ रीजन जो है वो स्पेनिश कॉलोनीज आपको दिख जाएँगी। तो जो पूरा का पूरा पैसिफिक ओशियन का ट्रेड है वो स्पेन ने अपने हाथ में लिया, लिया हुआ है। ये ट्रेड भी बहुत ज़्यादा फायदा दे सकता है, लेकिन ये थोड़ा लंबा है और अनसेफ है एज कंपेयर टू अटलांटिक और Indian oceanic trade, but it is there. उसके अलावा आप जो है वो छोटे-छोटे देख सकते हैं Dutch, Danish, Norwegian, Russian empire. ये जो पूरी लाल छाया है ये रशियन एम्पायर है, ठीक है। लेकिन ये एम्पायर है, इनकी कॉलोनीज आपको नहीं दिखेंगी क्योंकि रशिया, रशिया का जब, जब तक नेशनलाइजेशन हुआ कॉलोनी जो है वो बट चुकी थी, वो, वो सिस्टम स्टिफ हो गया था और जो कॉलोनाइजेशन वाला बिजनेस है ना उसमें सेचुरेशन आ गई थी जब तक रशिया ने अपने आप को नेशनलाइज किया या रशिया एज अ नेशन जब तक उभर के आया। इसीलिए उन्होंने टेरिटोरियल एक्सपेंशन किया, वो भी यूरोप और एशिया में, ठीक है। कॉलोनाइजेशन वो करना चाहते थे लेकिन उतना बड़े लेवल तक वो नहीं कर सके। लेकिन फिर भी देखिए कॉलोनाइजेशन करने का फायदा कहाँ है, या तो स्ट्रेटेजिक जो है वो इंपॉर्टेंट पोस्ट हो लाइक साउथ अफ्रीका की, ठीक है, और इंडिया जैसे रीजन को कॉलोनाइज किया जा सकता है जहाँ से जो है वो हर तरीके की स्ट्रेटेजिक जो है वो ट्रेड पॉइंट भी है, प्रोडक्शन भी देता है और कंज्यूम भी कर सकता है। सारे फायदे जो हैं वो इंडिया के पास थे। As a, as a ideal colony थी इंडिया, इसीलिए इतनी लड़ाई थी इंडिया के पीछे, इसीलिए जो है वो ब्रिटेन ने इतने लंबे समय तक अपनी कॉलोनी बनाकर भी रखा, ठीक है। उसके अलावा देख लीजिएगा Russian, Belgian colony, German colony, Italian colony, ठीक है, पार्शियल यूरोपियन कंट्रोल चाइना पर, अरेबिया पर, पार्शियल टर्की पर, पार्शियल जो है वो कंट्रोल, ठीक है। चाइना खुद इतनी बड़ी शक्ति था कि उसको पूरी तरह कोई कंट्रोल नहीं कर सका, तो फ्रांस और ब्रिटेन ने मिलकर जो है वो पार्शियली कंट्रोल किया उसे, ठीक है। तो चाइना का जब इतिहास पढ़ाऊँगा ना तो वहाँ पर समझाऊँगा फ्रांस और ब्रिटेन ने कैसे, बट ब्रिटेन ने यहाँ पर भी हांगकांग पकड़ा हुआ है छोटा सा साइड में, ठीक है। तो पार्शियल यूरोपियन कंट्रोल है अरेबिया, टर्की पे, ऑटोमन एम्पायर पे पार्शियल यूरोपियन कंट्रोल है, ठीक है।
उसके अलावा यूरोपियन स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस देख पा रहे हैं आप नीचे, और नेवर कॉलोनाइज्ड बाय यूरोप, ऐसी जगहें भी हैं जो यूरोप द्वारा कभी भी कॉलोनाइज्ड नहीं की गई, जैसे कि Antarctica, Antarctica was never colonised, ठीक है। उसके अलावा फारस, ईरान का एरिया जो है वो कभी भी यूरोप जो है वो कॉलोनाइज नहीं कर सका। अफगानिस्तान के एरिया को यूरोप कॉलोनाइज नहीं कर सका। मंगोलिया को कभी यूरोप कॉलोनाइज नहीं कर सका, यूरोप नहीं कॉलोनाइज कर सका, ठीक है। जब तक कॉलोनाइजेशन, ओपनली कॉलोनाइजेशन जब तक वो कर रहे थे तब तक वो नहीं कर सके, ठीक है। किस किस को? ईरान, अफगानिस्तान और मंगोलिया को। लेकिन इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन तो इनका हुआ है बाद में, ठीक है, पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन नहीं कर सके इनका। तो खैर, सो इस मैप के माध्यम से हमें पता चलता है कि जो बड़ी कॉलोनिस्ट शक्तियां हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, रशिया, उसके अलावा नीदरलैंड, ये सारी जो बड़ी जो कॉलोनिस्ट शक्तियां हैं उनकी कॉलोनीज कहाँ कहाँ थी। पिछले मैप में हमने समझा कि ट्रेड रूट कहाँ थे। सो इन दोनों मैप्स को अब हम डिटेल में समझते हैं, ठीक है। मैप्स अपने दिमाग में उतार लिए ना, मैप्स की फोटो खींच के रख लो और या तो एक रफ बना लिया करो, ठीक है, रफ बना लिया करो, अपने हाथ से बनाने की आदत डालो। मैंने बोला है ना आपको, हमेशा मैं आपको बार बार ये बात बोलता हूँ कि लिखोगे नहीं जब तक आपका जो है वो दिमाग चलेगा नहीं किसी चीज़ के ऊपर, जब तक कोई इमोशन जनरेट नहीं होगा तब तक मेमोरी भी जनरेट नहीं होगी। आप पढ़ते रहोगे, लाइन खींचते रहोगे, आपका दिमाग मेमोरी नहीं जनरेट करेगा। मेमोरी, हमारा दिमाग बहुत ढीठ है, उसको बहाने देने पड़ते हैं। बचपन में कोई अगर ऐसी घटना हुई होगी जिससे आपको बहुत दुख हुआ, आपको कभी मार पड़ी होगी किसी दिन, तो वो आपको मार जो है वो हर सेकंड याद होगा उस मार का। क्यों? उस मार से बहुत भयानक मेमोरी जो है वो जनरेट हुई है। यहीं से ही कॉन्सेप्ट आया है कि मार लगाओ और सिखाओ, ठीक है। मार यानी कि दर्द से जो है वो मेमोरी जनरेट होती है। दिमाग हमारा जो है वो, हमारा दिमाग सर्वाइवल के लिए तैयार हुआ है। एक बहुत बेसिक फंडा है, इसको मार्केटिंग के लिए यूज़ किया जाता है बहुत दबा के, गवर्नमेंट्स द्वारा भी और कॉर्पोरेशंस द्वारा भी। हमारा दिमाग सर्वाइवल के लिए डिज़ाइन हुआ है पूरा का पूरा, ठीक है। तो नेचुरली इंसान जो है वो पैरानॉइड रहता है बहुत सारी चीज़ों के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, ठीक है। तो जो नेगेटिव चीज़ें हैं उसको जल्दी परसीव करता है हमारा दिमाग, ठीक है। तो मार अगर लगती है आपको तो मार का होता है डर, तो डर से सीखता है इंसान, तो डर से सीखा जाता है, ठीक है। तो अब आपको कौन घर में बैठे कौन डराए, कोई टीचर मार सकता है, ऐसा तो, ऐसी व्यवस्था तो है नहीं, ठीक है। अगर मैं आपके सामने होता, क्लास में होता तो डरा धमका के आपको सब सिखाता, लेकिन आपको जो है वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट करना है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अपने दिमाग में कि एक वो जो है वो मतलब एक वो इम्पल्स जनरेट हुआ आपके दिमाग में कि अगर नहीं किया तो खतरा है, ठीक है। और अगर ये इम्पल्स जनरेट होगा तो अपने आप मेमोरीज रिटर्न होनी शुरू होगी, ठीक है। तो ये मेरा एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, कभी डिटेल में इस चीज़ को हम एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन खैर आज समय नहीं है।
आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब ये दो मैप्स हमने अच्छे से समझ लिए। अब हम पढ़ते हैं कॉलोनाइजेशन के बारे में। सो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, कॉलोनाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड। अब दुनिया में कॉलोनाइजेशन कैसे हुआ आज हम इसको डिटेल में समझेंगे बहुत तसल्ली से, ठीक है। पहला पॉइंट देखिए, कॉलोनाइजेशन या colonialism is a practice of domination which involves the subjugation of one people to another. Colonialism क्या है, ठीक है, नेचर क्या है colonialism का? तो colonialism का नेचर है डोमिनेटिंग, ठीक है। colonialism क्या करेगा? डोमिनेट करेगा। colonialism भाईचारा नहीं होगा कि हाथ मिलाया आपने जो है वो आपका सम्मान भी किया और बहुत मतलब फेयरली जस्टिस के साथ जो है वो ट्रेड किया, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। colonialism का मतलब है कि कोई बड़ी शक्ति आपके घर में एंटर करेगी, आपको मजदूर बनाएगी या तो आपको मार देगी, आपकी भूमि को एक्वायर करेगी, वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा निकालेगी बगैर चिंता किए कि पीछे क्या असर रहा, कंसीक्वेंसेस के चिंता किए बगैर, और वो सारा मुनाफा मदर कंट्री को जाएगा। This is colonialism. So colonialism का जो नेचर है वो क्या है? डोमिनेशन। तो colonialism जो है वो शासन करने के लिए नहीं किया जाता। Colonialism is a form of शासन, शासन करने की एक फॉर्म है colonialism. देखिए शासन जो है वो जस्ट भी हो सकता है, मर्सीफुल बेनेवोलेंट भी हो सकता है, ठीक है, डिक्टेटरशिप भी हो सकता है और डिस्पोटिक भी हो सकता है, लेकिन एक कॉलोनियलिस्टिक जो शासन है, ठीक है, कॉलोनियलिस्टिक जो इंपीरियलिज्म है वो क्या करता है? वो एक्सप्लॉइट करता है, वो डोमिनेट करता है। उसका एक, एक ही और केवल एक ही जो है वो मोटिव है, वो है ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज का हनन, human resources as well as capital labour, हर तरह के रिसोर्सेज का जो है वो एक्सप्लॉइटेशन करना और मदरलैंड तक पहुंचाना सब कुछ। So it is a practice of domination which involves the subjugation of one people to another. एक व्यक्ति, एक तरह के लोगों के ऊपर दूसरे तरह के लोगों का सब्जुगेशन, यानी कि कंट्रोल में रहेंगे, ठीक है, डोमिनेंस में रहेंगे। In colonialism one can see great movement of people to the territory and living as permanent settlers. अब दूसरी बात ये आती है कि ये जो डोमिनेशन क्रिएट कर रहे हैं लोग, क्या ये परमानेंटली रहेंगे या कुछ समय तक रह के चले जाएँगे? तो colonialism की एक और प्रॉपर्टी है कि ये परमानेंटली रहते हैं, डोमिनेट भी करते हैं, परमानेंटली भी रहते हैं, और अपने आप को जो है वो, यानी कि जैसे अंग्रेज भारत आए, उन्होंने यहाँ पर डोमिनेट भी किया, वो यहाँ पर परमानेंटली भी रहे, परमानेंटली रहे ना, अगर डेढ़ सौ तीन सौ साल अगर टिक गए तो परमानेंटली रहे, राइट।
परमानेंटली भी रहे और अपने उनका जो है वो इंडियनाइजेशन भी नहीं हुआ, यानी कि अपने मतलब एक ना दूरी बनाकर रखी पूरी तरह जो है वो उनका कल्चर मिक्स भी नहीं हुआ। भारत में अंग्रेज आए, क्या अंग्रेजों का इंडियनाइजेशन हुआ? नहीं, ठीक है। सो दैट मीन्स उनका जो एक अटैचमेंट है वो किससे बना रहा? अपनी मदर कंट्री से। लेकिन वो भारत आए और भारत आकर वो परमानेंटली सेटल हुए। स्पेनियार्ड्स या पुर्तगाली जो है वो साउथ अमेरिका गए, वहाँ पर जाके वो परमानेंटली सेटल हुए। अपने कल्चर को उन्होंने इम्पोज किया, अपने रिलीजन को उन्होंने इम्पोज किया, अपनी भाषा को उन्होंने इम्पोज किया साउथ अमेरिका में। सिमिलरली भारत में ब्रिटिश या यूरोपियन कल्चर इम्पोज किया गया, ब्रिटिश या यूरोपियन भाषाएँ इम्पोज की गई, ब्रिटिश या यूरोपियन रिलीजन यानी कि क्रिश्चियनिटी इम्पोज की गई। तो these are the characteristic of a colonial regime, right. Though they lead the life as a permanent settlers, they still maintain allegiance to their mother country. Permanent settlers तो हैं वो, लेकिन फिर भी उनकी अलीजेंस क्या है? मदर कंट्री के साथ। भारत आए हैं तो उनका भारतीयकरण नहीं हुआ, इंडियनाइजेशन नहीं हुआ, वो रहे ब्रिटिश ही। यही समस्या है। भारत में मंगोल आए, उनका इंडियनाइजेशन हो गया। भारत में अरब आए, उनका इंडियनाइजेशन हो गया। फारसी आए, इंडियनाइजेशन हो गया, ठीक है, मुगल आए, इंडियनाइजेशन हो गया उनका। लेकिन भारत में जब अंग्रेज आए तो उनका इंडियनाइजेशन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो इस, इस मुद्दे से ही नहीं आए थे, वो इस एजेंडा से ही नहीं आए थे कि हमें इंडियनाइजेशन करना है, ठीक है। उनका एजेंडा था कॉलोनी एस्टेब्लिश करना है। और आज हम पूरा, मैं आपको डिटेल में समझाऊँगा। और वैसे तो आपको बहुत एक मोटी-मोटी समझ होगी कि कॉलोनी होता क्या है। आज मैं आपको डिटेल में समझाऊँगा, लाइन बाय लाइन समझाऊँगा कि कॉलोनी की जो है वो मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसकी फंक्शनैलिटीज क्या है, किसको फ़ायदा होता है, किसको नहीं फ़ायदा होता, प्रोज एंड कॉन्स, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे आज हम। और रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैं प्रिपेयर करूँगा मेंस के आपके कॉलोनाइजेशन से जुड़े हुए, ठीक है। और ये भी टू पार्ट होगा। पहले पार्ट में केवल मैं आपको कॉलोनाइजेशन समझाऊँगा, फिर धीरे धीरे मैं आपको नेशन बिल्डिंग भी समझाऊँगा कॉलोनाइजेशन के माध्यम से ही। वैसे तो सभी सेशंस जुड़े हुए हैं। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को कॉलोनाइजेशन से आप जोड़ोगे ही। देखिए, देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अलग टॉपिक आया था, रेनेसांस मैंने अलग से समझाया, ठीक है, अमेरिकन फ्रेंच रेवोल्यूशन अलग से समझाया, जो colonialism का पूरा प्रोसेस अलग से समझा रहा हूँ। उसके बाद मैं कैपिटलिज्म अलग से समझाऊँगा, वर्ल्ड ट्रेड जो एस्टेब्लिश हुआ वो अलग से समझाऊँगा। वैसे वर्ल्ड ट्रेड में यहाँ पर भी कवर करने की कोशिश करूँगा। फिर हमारे जो है वो वर्ल्ड वॉर वगैरह वो सारी चीज़ों पे हम मूव करेंगे, ठीक है। खैर नेक्स्ट चीज, though the terms colonialism and imperialism are used interchangeably, yet considerable difference lies between them. अब यहाँ पर एक सवाल ये बनता है, what is the difference between colonialism and imperialism? इसका जवाब हमें ढूंढना है। वैसे तो colonialism और इंपीरियलिज्म एक दूसरे के लिए इंटरचेंजेबली यूज हो जाते हैं, यानी भारत में जो ब्रिटेन का शासन था वो एक इंपीरियलिस्टिक शासन था। भारत जो है वो ब्रिटेन की एक कॉलोनी भी थी। तो ये मतलब समझते हैं, आइए देखिए क्या है, ठीक है। While colonialism involves permanent settlers who facilitate subjugation of the foreign territory and its native population for the economic needs of the mother country. ठीक है, किस चीज के लिए? Economic need for the of the mother country. Colonialism में क्या हो रहा है, ध्यान से देखिएगा। इट इन्वॉल्व्स परमानेंट सेटलिंग तो हो रही है, ठीक है, और जो फॉरेन, जिस फॉरेन टेरिटरी में जाके परमानेंट सेटलिंग करी आपने, सेटल हुए, उसको सब्जुगेट भी किया आपने, उसको अपने पॉलिटिकल अथॉरिटी के अंडर भी लेकर आए। लेकिन ये सब क्यों किया? ताकि आपकी मदर कंट्री की इकोनॉमिक नीड्स पूरी होती रहे। यानी भारत में आकर अंग्रेजों ने जो इकोनॉमिक कंट्रोल किया पहले, फिर पॉलिटिकल कंट्रोल जो किया है, it was all for Britain in the name of our king and queen, right. तभी तो मूव कर रहे हैं ना, हजारों लाखों लोगों को क्या मोटिवेशन देके मूव कर रहे हैं। पहले तो ग्लोरी, ये, ये जो ग्लोरी वाला जो फंडा है मैं आगे आपको बताऊँगा, गोल्ड एंड ग्लोरी, ये और बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आज हम सारी डिस्कस करेंगे, ठीक है। खैर इंपीरियलिज्म देखते हैं क्या है। Imperialism is just exercising power over the conquered regions either through sovereignty और indirect mechanisms of control. Imperialism में क्या है, is just exercising power of the conquered region, यानी आपने कोई रीजन जीत लिया और फिर उसको कंट्रोल कर रहे हैं आप। यानी मान लीजिए आपका मदरलैंड ब्रिटेन में है और आपने भारत को युद्ध करके जीत लिया और अब आप भारत को कंट्रोल कर रहे हैं, ये कहा जाएगा इंपीरियलिज्म, ठीक है। So by definition it means कि colonialism is a form of imperialism, ठीक है। अब देखिए, अब आपने जो है वो भारत को जीता, भारत में अपने एडमिनिस्ट्रेटर भेजे और कुछ समय बाद उन एडमिनिस्ट्रेटर का जो है वो इंडियनाइजेशन हो गया और वो वहीं पर रहने लगे और इंडिया जो है वो आपने पूरा एक देश बना दिया, ठीक है, अलग से एस्टेब्लिश हो गया। और इंडिया में जो भी प्रोड्यूस हो रहा है वो इंडिया ही यूज कर रहा है, तो एक अलग जो है वो नेशन के तौर पर एस्टेब्लिश हो गया। This is not colonialism, yet it is imperialism, ठीक है, बिकॉज एपेक्स और सुप्रीम अथॉरिटी आप हैं। अगर भारत को डोमिनियन स्टेटस मिल जाता तो भारत जो है वो अंग्रेजों की कॉलोनी ना रहती, लेकिन इंपीरियलिस्टिक स्ट्रक्चर जो है वो वैसा ही बना रहता। एक कॉल-, एक कॉलन, अ, कॉलोनी में क्या होता है, कॉलोनी की कैरेक्टरिस्टिक ये है कि उस पर फॉरेन शासन तो है ही, लेकिन वहाँ से निकलने वाला जितना भी प्रोडक्ट है, वहाँ से निकलने वाला जो भी रेवेन्यू है, वो सारा मदर कंट्री को जा रहा है, ठीक है। यानी कि ये नहीं, ऐसा नहीं है कि सेंट परसेंट वहाँ जा रहा है, एक सब्सटेंशियल चंक वहाँ जा रहा है, ठीक है, समझ गए ना, मतलब जो बेस मतलब है वो तो आपको पता चला ना। तो ये डिफरेंस आपको समझना है that colonialism is a form of imperialism and imperialism जो है वो एक, एक रादर एक जो है वो, अ, ब्रॉड कॉन्सेप्ट है कि दूसरे पे शासन किया आपने, दैट इज इंपीरियलिज्म। अब किस तरह का शासन किया, उनमें से एक शासन है colonialism, ठीक है।
लाइक नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, like colonialism imperialism also involves politic, political and economic control over a dependent territory, but the etymology of the two terms provides clues about how they are differ. देखो इंपीरियलिज्म में भी और colonialism में भी, दोनों में पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंट्रोल है, लेकिन आइए एटिमोलॉजिकली समझते हैं। अब मैंने आपको ना हमेशा शुरू से ही मैंने एक चीज़ जो है वो प्रेशर डाली है आपके ऊपर कि एटिमोलॉजी पर ध्यान देना शुरू कीजिए, शब्दों का ओरिजिन कहाँ से हुआ है, ठीक है। लाइक अगर इंग्लैंड अगर किसी देश को कहा जाता है तो क्यों कहा जाता है? ये इंग, ई एन जी, लैंड से तो हम समझ गए भूमि, तो इंग की भूमि, तो ये इंग क्या है, ये कहाँ से आया है? तो इंग जो है वो बेसिकली एंग्लो के लिए है या एंग्ला के लिए है या एंजल्स के लिए है, जो कि एक ट्राइब थी मेनलैंड यूरोप की और जो कि मूव की इस आइलैंड पर और वहाँ पर जाके उन्होंने अपने आप को एस्टेब्लिश किया। तो एंजल्स जहाँ पर रहने लगे, that came to be known as England. तो इस तरह आपको एटिमोलॉजी ढूंढनी है। इंडिया को क्यों इंडिया कहा जाता है, हिंदुस्तान क्यों कहा जाता है, शब्दों की एटिमोलॉजी ढूंढना शुरू कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैंने बोला था वो नॉर्मन लुइस की किताब थी वर्ड पावर मेड इजी, उसकी अप्रोच है एटिमोलॉजिकल, वो एटिमोलॉजी समझाती है कि शब्द कहाँ से निकला है। इसीलिए मैंने रेकमेंड करी थी कि अगर आपको अंग्रेजी अपनी डेवलप करनी है तो वोकेबलरी सबसे पहले डेवलप कीजिए, और वोकेबलरी के लिए सबसे बेसिक किताब थी नॉर्मन लुइस की वो किताब, क्योंकि वो आपकी एटमोलॉजिकल अप्रोच बढ़ाएगी, ठीक है। शब्द बने कहाँ से हुए हैं, प्रीफिक्सेस सफिक्सेस ये कैसे जुड़ते हैं, ये बेसिक चीज़ अगर आपको समझ गए तो अगर आपके सामने कोई ऐसा वर्ड आता है जो कि बहुत टिपिकल है, लेकिन अगर आपका पूरा का पूरा शब्द सीखने का जो प्रोसेस है वो एटिमोलॉजिकल रहा है, तो there is a solid chance कि आप गेस कर सकेंगे कि इस शब्द का मतलब क्या है, और आपका गेस जो है वो काफ़ी गाइडेड रहेगा। तो ये गाइडेड गेस या कैलकुलेटिव रिस्क लेने की जो टेंडेंसी है ये आपको जनरेट करनी पड़ेगी अपने अंदर, क्योंकि अगर आप मान लीजिए प्री में बैठते हैं ना आप, so there is a good पर गुड चांस कि आपको केवल 45 से 50% या 40 से 45% सवाल आता हो, जो बाकी का 15 से 20% सवाल आपको करना होता है, ठीक है, जो कि आपका स्कोर या आपको जो है वो क्वालिफाई करवाता है, वो आपका गाइडेड और कैलकुलेटिव रिस्क से होता है, ठीक है, गाइडेड गेस से। और वो गाइडेड गेस करने की टेंडेंसी आपके दिमाग में तभी जो है वो जनरेट होगी जब आप कनेक्ट करना सीखेंगे। सवाल ही उस तरह के आएँगे, ऑप्शंस आपस में इतने ज़्यादा जो है वो मिले जुले होंगे। अब बहुत जल्द ना, बहुत जल्द एक मैं सेशन लेने वाला लेने वाला हूँ, उसमें मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करूंगा प्री के सबसे पहले, ठीक है। सो मेक श्योर जिस दिन वो जब सेशन में लूंगा ना उससे एक दिन मैं पहले बता दूंगा आपको, ठीक है। तो अगले दिन के लिए प्रिपेयर्ड रहिएगा कि ये सेशन आने वाला है, तो समय निकाल के देखिएगा उस सेशन को। उसमें मैं समझाऊंगा कि प्री के क्वेश्चंस को टैकल कैसे किया जाता है, ठीक है। और मॉडर्न history करेंगे, मॉडर्न history के काफ़ी सारे टॉपिक पढ़ चुका हूँ, पढ़ चुके हैं हम, ठीक है।
और मेरी ऐसी समझ है कि अगर आप मेरे सेशंस फॉलो कर रहे हैं तो अगर आपने बीच में भी कहीं से शुरू किया होगा तो अभी तक काफ़ी हिस्सा जो है वो प्रीवियस सेशंस का पढ़ लिया होगा, तो आप काफ़ी जो है वो उस पोजीशन में होंगे कि जवाब दे सकें। ठीक है, सो मैं चाहता हूं कि वो समझ मैं डेवलप करना शुरू करूं, क्योंकि मॉडर्न history काफ़ी सारे टॉपिक हमने कर लिए हैं, राइट। मॉडर्न history की एक ब्रॉड समझ हमें आ गई है, एक बेसिक फंडा जो है वो तैयार हो गया। अब हम देखते हैं कि क्या हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने लायक हुए हैं या नहीं। ठीक है, खैर अब देखते हैं etymologically how these two terms imperialism and colonialism are different. ठीक है, देखिएगा। Like colonialism, imperialism also involves political and economic control over a dependent territory, but the etymology of the two terms provides clues about how they differ. ठीक है, the term colony comes from Latin word colonus means farmer. This translates to practice of colonialism to be involving transfer of population to a new territory where the emigrants live as permanent settlers while the maintaining polit-, while maintaining political allegiance to their country of origin. देखिए, कॉलोनी शब्द जो है वो निकलता है आपका लैटिन वर्ड कॉलोनस से, जिसका और जिसका मतलब होता है फार्मिंग। ठीक है, सो colonialism का मतलब बेसिकली ये है कि अगर किसी फॉरेन व्यक्ति ने, मान लीजिए आज जहां जहां पर भी फार्मिंग होती है, ठीक है, आज जहां जहां पर भी फार्मिंग होती है वहां पर किसी ना किसी इंसान ने जाके इनिशिएट की होगी ना फार्मिंग। सो आप जब भी, जब भी किसी भी भूमि पर पहली बार जाके फार्मिंग करते हैं, आप उस भूमि को ऑफिशियली कॉलोनाइज कर देते हैं। ठीक है, सो कॉलोनाइजेशन का मतलब यह है कि आपने किसी और टेरिटरी को एक्वायर किया पॉलिटिकली और उस पर फार्मिंग करनी शुरू करी, तो आपने उसको कॉलोनाइज कर दिया। ठीक है, दिस इज द लिटरल मतलब। लेकिन इसका बिहेवियरल मतलब क्या है प्रैक्टिस में, एक्चुअल प्रैक्टिस में ये कैसे आया? प्रैक्टिस में कैसे आया कि आपने दूसरी फॉरेन टेरिटरी को एक्वायर किया, वहां की नेटिव पॉपुलेशन को अपने सब्जुगेशन में लेकर आए पॉलिटिकली, और फिर उनसे फार्मिंग करवा रहे हैं, और उनसे जो प्रोड्यूस निकल रहा है उसको आप मदर कंट्री को दे रहे हैं। मतलब एलिजेंस कहां पर है? मदर कंट्री। मॉडर्न मतलब जो एक्चुअल प्रैक्टिस हुई कॉलोनाइजेशन की वो इस तरह की हुई। अदरवाइज that जो मैंने आपको बताया ना लिटरल मतलब क्या है कि फार्मिंग अगर जहां पर कोई व्यक्ति पहली बार करता है तो आप ऑफिशियली कॉलोनाइज कर देते हैं उस भूमि को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। On the contrary imperialism comes from Latin word imperium which means to command. Imperialism word जो है वो इंपीरियम से निकलता है, लैटिन वर्ड जिसका मतलब है कमांड। अब ये जो लैटिन और ग्रीक जो, जो भाषाएं हैं ना, इन्होंने जो है वो कोर प्रोवाइड किया है या बेस प्रोवाइड किया है मोस्टली सभी जो है वो, अ, मतलब यूरोपियन भाषाओं को। ठीक है, सो जितने भी, चाहे वो स्पेनिश हो, जितनी भी लैटिन भाषाएं हैं ना जो लैटिन में लिखी जाती हैं, ठीक है, उन सब के बेस जो है वो जो ओरिजिनल लैटिन लैंग्वेज है वहाँ से निकल जाएंगे। तो अगर आपको स्पेनिश सीखनी है, फ्रेंच सीखनी है, इटालियन सीखनी है, इंग्लिश सीखनी है, तो आप लैटिन वर्ड्स को पकड़िए, ठीक है। लैटिन वर्ड्स की अगर आपको समझ आ गई तो आप इन सारी भाषाओं को समझ जाएंगे। तो अगर आप भाषा विज्ञानी बनना चाहते हैं, ठीक है, लिंग्विस्टिक्स अगर आप फॉलो करना चाहते हैं, बहुत मेरा ऐसा मानना है कि लिंग्विस्टिक्स जो है वो समझनी चाहिए हमें, बहुत इंटरेस्टिंग फील्ड है। भारत में बहुत ज़्यादा लोग जो है वो लिंग्विस्टिक्स पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और भारत जो है वो लिंग्विस्टिक्स के लिए पैराडाइज है, बहुत सारी भाषाएं हैं भारत में, ठीक है। तो मेरा, मेरी ऐसा समझ है कि आपको लिंग्विस्टिक्स के ऊपर जो है वो थोड़ा सा जोर देना चाहिए, क्योंकि भाषा, कम्युनिकेशन जो है वो भाषा से होता है। और पूरा का पूरा अगर आप देखेंगे कि ये पूरा ग्लोबल ऑर्डर जो है वो भाषा पर ही डिपेंडेंट रहा है, हो गया है, ठीक है, लैंग्वेजेस पर। सोचिएगा इस बारे में। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, thus the term reflects the way that one country exercises power over other, whether through settlement, sovereignty और डायरेक्ट मैकेनिज्म ऑफ कंट्रोल। ठीक है, इंपीरियलिज्म क्या है? इंपीरियलिज्म का मतलब है कमांड कर रहा है वो, ठीक है, कंट्रोल कर रहा है। कैसे कैसे कर सकता है? सेटलमेंट से कर सकता है, सोवरेनिटी से कर सकता है, या इनडायरेक्ट मैकेनिज्म ऑफ कंट्रोल, यानी कि हो सकता है फ्यूडेटरी लॉर्ड बन जाए, पहले युद्ध लड़कर जीता और फिर बाद में जो है वो वहीं के नेटिव को दे दिया कि तुम रूल करो, साल में इतना टैक्स दे दिया कीजिएगा, फ्यूडल लॉर्ड बना दिया। हो सकता है अपना बंदा वहां पर अपॉइंट कर दिया, मनसबदारी सिस्टम आ गया, ठीक है, इख्तिदारी सिस्टम हो सकता है। तो इंपीरियलिक, इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल जो है वो अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। और अगर परमानेंट सेटलमेंट कर रहे हैं आप, परमानेंटली सेटल हो गए और फिर वहाँ के लोकल पॉपुले-, वहाँ की नेटिव पॉपुलेशन को आपने डोमिनेट कर लिया, वो colonialism हो गया। और आप प्रोवाइडेड कि आपकी अलीजेंस अभी भी मदर कंट्री के साथ है, ठीक है। Further, colonialism denotes the system in which the country conquers the rules, conquers and rules over other regions, ठीक है। तो ये तो हमने जो है वो समझ ही लिया है। It involves exploiting the resources of the conquered country for the benefit of the conqueror. तो exploiting the resources is another characteristic of, uh, colonialism, we have already established it. Now imperialism can be exerted in multiple manners like colonialism, militarism, militarism, economic dependence और सब्जुगेशन, कल्चरल हेजिमनी, ये सारी चीजें। तो इंपीरियलिज्म कई तरह की हो सकता है, ऑब्वियसली मैंने आपको समझाया ही। Also there is another term, new imperialism, which refers to policy and ideology of European colonial expansion between 1870s, circa opening of the Suez Canal and Second Industrial Revolution and the outbreak of World War One. देखिए, स्वेज कैनाल का खुल जाना ना एक बहुत बड़ा चेंज था, ठीक है। स्वेज कैनाल के खुलते ही देखिए जो ऑटोमन है, जो ऑटोमन एम्पायर था, उसने एकदम से जो है वो मतलब एकदम से कान कैसे खड़े कर दिए थे यूरोप के, जैसे ही उसने कॉन्स्टेंटिनोपल अपने हाथ में लिया, क्योंकि यूरोप को एकदम से इमरजेंसी आ गई थी, क्योंकि साउथ ईस्ट एशिया के साथ जो ट्रेड था, जो सिल्क रूट पे जो ट्रेड था, जिसपे बाइजेंटीन एम्पायर का कंट्रोल था, वो अचानक से क्रिश्चियंस के हाथ से छूट गया था, ठीक है, जो कि काफी समय से लड़ाई चल ही रही थी इस्लाम और क्रिश्चियंस में, इसीलिए उनको जो है वो एक डायरेक्ट रूट ढूंढना पड़ा via Cape of Good Hope, ठीक है, अफ्रीका को पार करके जाना पड़ा। लेकिन जैसे ही स्वेज कैनाल बन गई ना, फिर से इस मेडिटरेनियन ट्रेड रूट की इंपॉर्टेंस बढ़ गई, फिर से जेरूसलम की इंपॉर्टेंस बढ़ गई, फिर से कॉन्स्टेंटिनोपल की इंपॉर्टेंस बढ़ गई। क्यों? क्योंकि जिसके कंट्रोल में अब ये स्वेज कैनाल है, वो साउथ ईस्ट एशिया का ट्रेड जो है वो यूरोप के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर सकता है। जिसके पास इटालियन पेनिनसुला है वो अब डायरेक्टली कनेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो स्वेज कैनाल के खुलते ही और जो ये इंपॉर्टेंस घट गई अचानक से, जो अफ्रीकन घूमकर जो ट्रेड रूट है इसकी जो इंपॉर्टेंस अचानक से घट गई, हमें जो है वो वर्ल्ड वॉर वन की स्थितियाँ बनती हुई नजर आएँगी, या हमें सेकेंड फेज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन होता हुआ नजर आएगा। सब अपने आप को तैयार कर रहे हैं, मेटल्स पर इन्वेस्ट किया जा रहा है बहुत बड़े लेवल पर, हथियार बनाए जा रहे हैं, बड़ी फैक्ट्रीज खोली जा रही हैं। जर्मनी, जापान, रशिया को हम शक्ति में आते हुए देखेंगे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आते हुए देखेंगे हम यूएस में। धीरे धीरे उन्होंने कैसे जो है वो मशीन्स को डेवलप किया, ठीक है, और उन्होंने इन्वेस्ट किया लोहे से और लोहे की प्रोडक्शंस में, युद्ध के लिए अपने आप को तैयार किया। इसे कहा गया न्यू इंपीरियलिज्म। तो ये न्यू इंपीरियलिज्म वाली, वाला जो पॉइंट है वो यहाँ पर रोक लीजिए, आगे हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। पहले हम यूनिफिकेशन कर दें इटली का, ठीक है, जर्मनी का यूनिफिकेशन कर दें, उसके बाद मैं आपको समझाऊँगा, ठीक है। विश्व युद्ध की तरफ हम बढ़ेंगे धीरे धीरे, लेकिन अभी बहुत सारा ऐसा कॉन्सेप्ट है, विश्व युद्ध तक पहुँचने से पहले हमें उन कॉन्सेप्ट को भी अच्छे से समझना है, ठीक है। The period is distinguished by an unprecedented pursuit of what has been termed empire for empire's sake, aggressive competition for overseas ter- uh, terrestrial acquisitions, and the emergence of colonizing countries on doctrines of racial superiority and denied the fitness of subjugated people for self-government. इस समय देखिए सेकंड जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया ना, second phase of industrial revolution, first phase आप मान के चलिए 1750 के बाद 1840 1820 तक, ठीक है। सेकंड फेज आपका 1870 के बाद प्रथम विश्व युद्ध तक। ये जो सेकंड फेज है इंडस्ट्रियलाइजेशन का, यहाँ पर बहुत अग्रेसिवली जो है वो भारत में, मतलब अंग्रेजों ने भी 1805 के 1850 के बाद अंग्रेजों ने भी अफ्रीका में बहुत अग्रेसिवली जो है वो कॉलोनाइजेशन अपना बढ़ाया। फ्रांस ने भी, पुर्तगाल ने भी, उधर रशिया भी शक्ति में आगे बढ़ रहा था। तो ये जो पूरा 1850 के बाद का जो पीरियड है, हमें बहुत अग्रेसिव कॉलोनाइजेशन देखने को मिलता है। धीरे धीरे उस पॉइंट पर भी पहुंचेंगे। अभी पिन कर लीजिए, अभी अपने दिमाग में रख लीजिए पॉइंट कि ये हमें पढ़ना है, न्यू इंपीरियलिज्म हमें समझना है क्या है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम colonialism को डिटेल में समझते हैं।
आइए अब हमने देखिए colonialism के बारे में समझ लिया, colonialism और इंपीरियलिज्म क्या है, कुछ बेसिक समझ मैप के माध्यम से हमने ट्रेड रूट्स वगैरह एस्टेब्लिश कर लिए, और अब हमारा दिमाग जो है उन आइडियाज़ को परसीव करने के लिए तैयार हो गया है। वो रिसेप्टर्स खुल गए हमारे दिमाग में जहां पर जाके इन्फॉर्मेशन चिपकेंगी। आपके दिमाग में बहुत सारे कन्फ्यूजन्स, बहुत सारे सवाल जो हैं वो आ चुके हैं। अब हम एक एक करके जो है वो उन सवालों को सॉल्व करना और सारे सारे जो अभी आपकी दुविधाएं हैं उनको सॉल्व करना शुरू करते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट देखिएगा, कॉजेज ऑफ कॉलोनाइजेशन समझना है अब हमें। अब उसमें सबसे पहला पॉइंट है discovery of new lands and trade routes. देखिए कॉलोनाइजेशन कैसे हो सका, क्योंकि नया लैंड मिला। ऑब्वियसली कॉलोनाइजेशन का मतलब क्या है, परमानेंट, आप परमानेंटली सेटल कर रहे हैं लेकिन अलीजेंस रख रहे हैं मदर कंट्री से, राइट। सो परमानेंटली सेटल होने के लिए आपने जो है वो नया लैंड ढूंढा। सो नया लैंड और नया लैंड ढूंढने के साथ नया ट्रेड रूट एस्टेब्लिश हुआ। सो कॉलोनाइजेशन का सबसे पहला जो स्टेप है वो है discovery of new lands and trade route. सबसे पहला पॉइंट देखिएगा, after the after Columbus had discovered America, European countries embarked on a path of geographical exploration resulting in the discovery of many new lands. अब क्रिस्टोफर कोलंबस के बारे में बताऊं मैं आपको, बताया भी था मैंने पहले आपको। He was in search of India, direct route ढूंढ रहा था वो भारत के लिए, और वो अटलांटिक ओशन में गुम हो गया। ठीक है, और वो पहुंच गया कहां पर, अमेरिकन सॉइल पर। उसको अमेरिका मिल गया और वहां पर उसको जाके वो इंडिया बोल रहा है। ठीक है, हेंस इंडिया नाम जो है वो वेस्ट इंडिया या वेस्ट इंडीज नाम मिला है किसको, अमेरिकन, नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट को, और वहां की जो ट्राइब्स हैं उनको इंडियन ट्राइब कहा गया। ठीक है, बिकॉज एक काफ़ी लंबे समय तक, काफ़ी कुछ दिनों तक, जब तक डायरेक्ट ट्रेड रूट नहीं मिल गया भारत के लिए, तब तक जो है वो काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन यही मानती रही कि यही इंडिया है, नॉर्थ अमेरिका को ही। लेकिन जब असल में इंडिया मिला वास्को दा गामा को, तब जो है वो क्लियर हो गया मामला। The new found lands were rich in many natural resources which could be exploited for economic benefits. Natural resources क्या-क्या हो सकते थे उस समय? सोना चांदी तो ऑब्वियसली था ही, ठीक है, क्योंकि ट्रेड करने के लिए आपको जो है वो एक्सचेंज करना पड़ेगा ना। ट्रेड क्या है, एक्सचेंज ऑफ गुड्स है ना, ठीक है। सो अगर आपको कोई सर्विस दे रहा है तो आप उसको कुछ प्रोवाइड करेंगे उस सर्विस के बदले, या आपको कोई गुड्स प्रोवाइड कर रहा है तो आप, आपको भी कुछ प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मान लीजिए आपने 100 किलो अनाज खरीदा तो आप 100 किलो कुछ बदले में थोड़ी देंगे, ठीक है। पहले ऐसे ही हो रहा था, पहले बार्टर हो रहा था, लेकिन अब अगर उस 100 किलो अनाज के बदले आपको चंद सिक्के देने पड़े और जो कि आपकी जेब में आ जा रहे हैं, जिसको प्रोटेक्ट करना भी आसान है, ठीक है, सो दैट मीन्स सबसे पहले जो है वो एक्वायर करनी थी करेंसी, यानी प्रेशियस मेटल्स एक्वायर करने थे। हेंस मर्केंटलिज्म को सबसे ज़्यादा प्रमोट किया गया। लेकिन not just precious metal, Spanish और पुर्तगाल, जो पुर्तगाल और स्पेन है, उनका सबसे पहला एजेंडा तो यही था कि सोना चांदी इकट्ठा करो सबसे पहले तो, क्योंकि देखिए वो भली भांति समझते थे कि हमारे पास सोना चांदी होगा ना, एक बार हमारे पास रिजर्व इकट्ठा हो जाए करेंसी का, उसके बाद हम मार्केट को मैनिपुलेट कर सकते हैं। बड़े बैंक्स क्या, बड़े बैंक्स जो हैं वो इतने सक्सेसफुल क्यों हैं? उन्होंने सोना इकट्ठा किया हुआ है। उसके बाद वो यूएस ने कैसे जो है वो अपनी मार्केट एस्टेब्लिश करी, उन्होंने सोना इकट्ठा कर लिया है, ठीक है। यूरोप ने पहले जो है वो देखिए यूएस पूरा वर्ल्ड वॉर में वैसे मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन ये करेंसी की इंपॉर्टेंस क्या है, प्रेशियस मेटल्स की इंपॉर्टेंस क्या है, मैं आपको जरा हल्का से समझा देता हूँ, ठीक है। यूरोपियन शक्तियों ने इतने लंबे समय तक कॉलोनाइजेशन बिठाया और बहुत सारा जो है वो एशिया से भी, अफ्रीका से भी, नॉर्थ और साउथ अमेरिका से भी गोल्ड रिजर्व जो है वो या सिल्वर जो है वो इकट्ठा किया यूरोप में। पहले विश्व युद्ध और दूसरे विश्व युद्ध, खासकर दूसरे विश्व युद्ध में ब्रिटेन और फ्रांस वगैरह ये सब देश जो है वो जर्मनी के हाथों इतना ज़्यादा परेशान थे कि इनका जितना भी गोल्ड है वो ऑलमोस्ट खर्च हो गया था, ठीक है। तब यहाँ पर किसने साथ दिया? यूएस ने साथ दिया। यूएस ने जो है वो प्रोवाइड किया इनको कि ये लो हथियार, ये लो आप सैनिक, ठीक है। उसके बदले यूएस ने क्या किया, इकट्ठा किया अपने पास सोना। और जैसे ही विश्व युद्ध खत्म हुआ, एक साइड रशिया के पास सोना है और एक साइड जो है वो यूएस के पास सोना है, और यहाँ पर जो है वो हमें दो जो है वो पावर में, मतलब जिसके पास पूरी दुनिया का जिसके पास सोना और चांदी इकट्ठा है ना, वो शक्तिशाली। तो स्पेन और पुर्तगाल यही चाह रहे थे शुरू में पूरी दुनिया का सोना चांदी हमारे पास है। फिर ब्रिटेन ने ये चाहा, तभी तो मर्केंटलिज्म, एक्सपोर्ट अगर बढ़ेगा तो करेंसी आपके पास इकट्ठा होगी ना, ठीक है। तभी तो भारत में इतनी ज़्यादा करेंसी थी, तभी भारत में इन्फ्लेशन भी बढ़ा। देखिए एक चीज़ और है, महंगाई बढ़ जाएगी अगर सभी के पास पैसा होगा, राइट, सभी के पास पैसा होगा तो सभी खर्च कर सकेंगे, ठीक है। अगर सभी खर्च कर सकेंगे तो कोई भी प्रोड्यूस नहीं करेगा, अगर कोई भी प्रोड्यूस नहीं करेगा तो शॉर्टेज हो जाएगी, और अगर शॉर्टेज हो जाएगी तो महंगाई बढ़ जाएगी ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये जो इन्फ्लक्स हुआ यूरोप में प्रेशियस मेटल्स का, इसका एक क्या इकोनॉमिक इंपैक्ट पड़ा उसको हम अलग सेशन में डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन मैंने आपको कहा ना, मैंने आपको शुरू से ही बोला है कि प्रेजेंट डे इकोनॉमिक जो हालात चल रहे हैं उसका, उसका बेस मैं आपको इतिहास से निकाल कर दूंगा। तो इन्फ्लेशन मैं आपको इतिहास से समझाऊंगा कि शुरुआती इन्फ्लेशन कब आया। देखिए इन्फ्लेशन आता है मार्केट में जब किसी चीज़ का दाम बढ़ जाता है। अगर दाम बढ़ रहा है मतलब करेंसी है, है ना। दाम बढ़ रहा है तो मतलब क्या है, करेंसी है। और एक साथ एक बहुत बड़े ज्योग्राफिकल एक्सप्रेशन, एक बहुत बड़े ज्योग्राफिकल रीजन में दाम बढ़ रहा है, मतलब उस पूरे ज्योग्राफिकल रीजन में वो करेंसी चल रही है। सो आज के डेट में अगर यूएस डॉलर्स डोमिनेट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो इन्फ्लेशन को बढ़ाया, मतलब इन्फ्लेशन ला सकते हैं कभी भी, वो मार्केट को अमीर या गरीब कर सकते हैं, रेट बढ़ाया गिरा सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसे इकोनॉमिक कंट्रोल उन्होंने लाया और ये इन्फ्लेशन वाला सिस्टम शुरू कहाँ से हुआ है? क्योंकि जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे वो तो टैक्स इकट्ठा कर रहे थे यूरोप में, और टैक्स के नाम पर वो क्या ले रहे थे, अपने, अपने सब, अपने जो भी उनके पीजेंट्री है, जो भी उनके सर्फर्स हैं, उनसे क्या ले रहे थे वो, अनाज ही तो ले रहे थे ना उनसे, ठीक है। तो जो नए मर्चेंट्स हैं वो अपने साथ करेंसी लेके आए। फ्यूडल लॉर्ड्स और नए मर्चेंट्स में यही तो प्रॉब्लम थी ना कि हम अपने घोड़ों में मतलब 500 किलो जो है वो अनाज ले जा रहे हैं, तब जाके हम इतना बराबर का ट्रेड कर रहे हो, और आप एक पाउच भर के सोना ले जा रहे हो, बराबर ट्रेड कर ले रहे हो, तो फ़ायदा तो ऑब्वियसली मर्चेंट को हो रहा है, ठीक है। तो जैसे जैसे करेंसी का इन्फ्लुएंस, इन्फ्लक्स जो है वो बढ़ा यूरोप में, उसका क्या असर हुआ वो एक अलग सेशन में समझेंगे, लेकिन वही चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है, ठीक है। उसका बिल्कुल बेसिक आपको यहाँ से उठाना है, धीरे धीरे डेवलप करेंगे, ठीक है। इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इंपैक्ट की बात कर रहा हूं मैं। खैर नेक्स्ट चीज देखिएगा, moreover many new discovered maritime trade routes had natural harbours which had excellent potential as future ports that could serve as nodal points of maritime commerce. तो शुरू शुरू में जहां जहां पर ट्रेड किया, अब देखिए शुरुआती जो एंशिएंट समय में जो ट्रेड हो रहा था तब तो ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था उनके पास, और इस तरह की इकॉनमी नहीं थी कि एक बड़ा हार्बर जनरेट कर लिया जाए और मतलब कृत्रिम तौर पर जैसे बॉम्बे को जो है वो एक बड़ा हार्बर बनाया गया, ठीक है। बॉम्बे में नेचुरल हार्बर था लेकिन उसको आर्टिफिशियल हार्बर में कन्वर्ट किया गया ताकि उसका थोड़ा सा एक्सटेंट बढ़े। तो इसी तरह जैसे बॉम्बे एक नेचुरल हार्बर था, कैलिकट एक नेचुरल हार्बर था, इसी तरह अफ्रीका में कई सारे नेचुरल हार्बर्स थे, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में कई सारे नेचुरल हार्बर्स थे। तो पहले वो नेचुरल हार्बर्स जो है वो स्पॉट किए गए, फिर उनको धीरे धीरे जो है वो नोडल पॉइंट बनाया गया मैरीटाइम कॉमर्स का। तो आज प्रेजेंटली जितनी भी कोस्टल सिटीज आपको नजर आती है ना, जो कि बहुत बड़ी प्रोमिनेंस की हैं, जो कमर्शियली काफी इंपॉर्टेंट है, मान के चलिए वो बहुत पहले समय से ही जो है वो एक, और मान के चलिए वो बहुत वहां पर जो है वो नेचुरल कोस्ट लाइन मौजूद होगी, ठीक है। अगर जो बड़ी कमर्शियल सिटीज है ना तो ऑब्वियसली वो पुरानी रही होंगी, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि हर बड़ी कमर्शियल पोर्ट टाउन जो है वो पुराना ही है, लेकिन in most of the cases जो बड़े कमर्शियल पोर्ट टाउन्स हैं वो पुराने ही हैं और उनके पास नेचुरल हार्बर भी होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, to effectively utilise these lands and ports the Europeans sought to establish their setup, that is they started to form colonies in these lands.
सूरत हो गया, बॉम्बे हो गया, गोवा हो गया, कैलिकट है, कोचीन है, ठीक है, ये सारे क्या थे, नेचुरल हार्बर्स थे यहाँ पे। और धीरे धीरे अंग्रेजों ने क्या किया, इनको फोर्टिफाई तो किया ना, ठीक है, तो कॉलोनीज एस्टेब्लिश करनी शुरू करी। तो मैंने बोला ना पहले पॉलिटिकल कंट्रोल, बिजनेस अपने हाथ में लिया, ठीक है, सबसे खरीद ले रहे हैं और खुद एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन, और फिर जो है वो फैक्ट्रियां बना ले रहे हैं, ठीक है, किलेबंदी कर दी, और फिर धीरे धीरे पॉलिटिकल कंट्रोल। तो ये पूरी स्ट्रेटजी थी इनकी। For instance, after the discovery of sea route to India by Vasco da Gama, the Portuguese established their centers in India, which later matured as colonies with Goa. Goa हो गया, कैलिकट है, सूरत है, बॉम्बे है, कोचीन है, ठीक है, उसके दूसरी साइड मद्रास है, विशाखापट्टनम है, पुलीकट है, मछलीपट्टनम है, ये सारे नेचुरल हार्बर्स थे। धीरे धीरे जो है वो कॉलोनीज के फॉर्म में एस्टेब्लिश हुए। Over time France and England also establish their colonies in India. Similar development occurred in American continent. तो ये हम समझ गए। नेक्स्ट चीज देखिएगा, इकोनॉमिक कंसिडरेशन क्या है, ठीक है, कॉलोनाइजेशन करने का इकोनॉमिक कंसिडरेशन क्या है। पहला पॉइंट देखिएगा, the desire for economic benefit which was fueled by industrial revolution was perhaps the most important catalyst of colonialism. Colonialism जो है आपका, colonialism इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले से एस्टेब्लिश हो गया था, कॉलोनीज तो पहले से एस्टेब्लिश थी, लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने उस, उसमें बूम दिया। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने बूम क्यों दिया, यानी कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद colonialism हमें क्यों बढ़ता हुआ नजर आता है, यानी 1850 के बाद बहुत बड़े लेवल पर colonialism क्यों नजर आया हमें, क्योंकि सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया ना कि डिमांड बढ़ी, उस डिमांड को पूरा करने के लिए तो सप्लाई बढ़ाने के लिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था। तो जब सप्लाई बढ़ गई, ठीक है, सो सरप्लस बढ़ गया, अब उस सरप्लस को बेचने के लिए और कॉलोनीज चाहिए थी, इसीलिए कॉलोनियलाइजेशन में हमें बहुत बढ़ोतरी आती हुई नजर आई। कब? After industrial revolution. और एक यहां पर एक बहुत रोचक चीज है, जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हम पढ़ते हैं ना, ब्रिटेन में आई, ठीक है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि ब्रिटेन में ही क्यों आई, लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्थापित, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद काफी लंबे समय तक ब्रिटेन को खुद ही नहीं एहसास हुआ था कि यहां पर हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ले आए हैं, ठीक है, because that was natural to them, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है, industrial revolution in Britain was natural, और ब्रिटेन से यूरोप में जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एक्सपेंड हुआ है that was, वहां पर वो लाया गया है। सो ब्रिटेन में ऐसी पॉलिटिकल, ज्योग्राफिकल, सोशल, आइडियोलॉजिकल और रिलीजियस कंडीशंस थी जिसकी वजह से ब्रिटेन में क्या आ सकी, नेचुरली वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ सका। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट ये, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है the countries like England, France, Spain and Portugal establish their colonies primarily for the economic benefits benefits ठीक है, इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल ही जो है वो शुरुआत में कॉलोनाइज क्यों कर सके, सवाल ये भी है। जवाब बिल्कुल सिंपल है कि इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल के पास कोस्ट लाइन अवेलेबल है अटलांटिक ओशन की। They are western European countries, और वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के पास कोस्ट लाइन है अटलांटिक जो है वो ओशन की, और वो आसानी से, ठीक है, बगैर किसी और देश से कोस्ट लाइन उधार पर मांगे, वो आसानी से जो है वो अटलांटिक ओशन के माध्यम से ट्रेड कर सकते हैं। तो आप पूछेंगे बाल्टिक सी भी तो घूम फिर के जो है वो कनेक्ट हो जाएगा अटलांटिक ओशन से, लेकिन आप देखिए ना, बाल्टिक सी है, ऊपर नॉर्वे, नॉर्वे है, स्वीडन है, आगे ब्रिटेन है, कंपटीशन कितना ज़्यादा है, है ना। अगर अन्य देखिए जो ये वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं, केवल ये सब क्या चाहती है, हम केवल एक्सपोर्ट करेंगे, तो ये और किसी को एक्सपोर्टर नहीं बनने देंगे ये। सो मेनलैंड यूरोप में इन्होंने बहुत लंबे समय तक और किसी को एक्सपोर्टर बनने ही नहीं दिया, इसीलिए मेनलैंड यूरोप से हमें बड़े जो है वो कॉलोनिस्ट, इन चार कॉलोनिस्ट के अलावा बहुत कम डच जो है वो कुछ हद तक, क्योंकि डच की जो है वो आप पोजीशन देखिए प्रेजेंट डे मैप में तो ब्रिटेन के जस्ट नीचे है डच, ठीक है, ब्रिटेन के नीचे, तो उनके काफ़ी पुराने रिलेशंस हैं अभी। तो आप ये मान सकते हैं कि ब्रिटेन का मेनलैंड यूरोप में जो डायरेक्ट इंपैक्ट है वो नीदरलैंड्स में है, ठीक है। और मेनलैंड यूरोप के साथ अगर रिलेशन अच्छा बना के रखना है तो नीदरलैंड को अपने साथ जोड़ के रखो, और यही जो है वो ब्रिटेन ने किया भी हुआ है, नीदरलैंड को अपने साथ जोड़ के रखो और एक दुश्मन बना के रखो, फ्रांस उन्होंने दुश्मन बना के रखा हुआ है, दोनों के साथ उनकी प्रॉक्सिमिटी है, एक इंग्लिश तो दूर है वो बस, ठीक है। सो एक साइड दोस्त दोस्त नीदरलैंड्स और दूसरी साइड दुश्मन फ्रांस, ठीक है। तो धीरे धीरे मैं आपको आपकी समझ बनाऊंगा। हम हमारी ये जो पूरी जर्नी है, मैंने बोला ना सेशंस जुड़ते जाएंगे, मैं एंशिएंट भी कराऊंगा, डरिए मत, एंशिएंट वर्ल्ड history भी कराऊंगा आपको मैं, मेसोपोटामिया, इजिप्ट की सिविलाइजेशन, इन सब के ओरिजिन बताऊंगा मैं आपको कहाँ से हुए, ठीक है। शुरुआती ग्रेको रोमन कल्चर पूरा समझेंगे हम, जर्मेनिक ट्राइब्स और वाइकिंग्स वगैरह के बारे में सब कुछ बताऊंगा, कैसे कैसे जो है वो लोग पहुंचे हैं। लेकिन पहले एक जो है वो बेसिक फंडा, जो सिलेबस का बेसिक फंडा, क्योंकि वो वहां पर हम सिलेबस से बाहर निकल जाएंगे, लेकिन वो सिलेबस को समझने के लिए बहुत जरूरी है, समझ रहे हैं ना। मेरी हमेशा से मैं यही तो बोलता हूं ना कि जो भी घटना आपको समझनी है उसका बैकग्राउंड समझो। रेनेसांस समझना है तो डार्क एजेस समझना पड़ेगा, डार्क एजेस समझनी है तो Greco Roman culture and fall of the western Roman empire आपको समझना पड़ेगा, ग्रेको रोमन कल्चर समझना है तो उससे पहले की जो ट्राइब्स हैं वो समझनी पड़ेंगी, राइट। सो इतिहास से आपको जो है वो जोड़ना ही पड़ेगा किसी भी टॉपिक को, चाहे इतिहास को पढ़ रहे हैं तो आपको इतिहास का भी इतिहास पढ़ना पड़ेगा, तब जाके अगर आप अब, लेकिन ये सब क्यों, अगर आप जो है वो इतिहास में मतलब history में अपना ऑप्शनल देना चाह रहे हैं तो।
ठीक है, तो आपको इतना डीप समझ होनी चाहिए। अदरवाइज इसका मतलब ये नहीं है कि जी एस वन के लिए नहीं होनी, जी एस वन तो लिखना ही है सबको। सो जी एस वन के आंसर राइटिंग के लिए भी एक जो है वो थरो अगर आप समझ डेवलप करना चाहते हैं तो आपको इतिहास का इतिहास पढ़ना ही पड़ेगा। बहुत बेसिक, मुझे ऐसा लगता है कि ये तो कॉमन सेंस होनी चाहिए, है ना, इस पे तो कोई, अ, डिस्कशन या आर्ग्यूमेंट होनी ही नहीं चाहिए। इतिहास समझना है तो इतिहास में और जाना पड़ेगा, पीछे से समझते हुए आना ही पड़ेगा आपको। एटलीस्ट इतिहास को थॉरली आपको पढ़ना ही चाहिए। इसीलिए मैं बार-बार स्टूडेंट्स को मैंने बोला भी है कि जब आप ऑप्शनल सेलेक्ट कर रहे हैं तो history के लिए जो है वो आपका रुझान रहना चाहिए, ठीक है। इसलिए history यूपीएससी में काफ़ी समय तक फेमस भी रहा। ये बिल्कुल एक बेसिक फंडा ये है कि इतिहास से ही तो निकल रही है बाकी सब ह्यूमैनिटीज़। इतिहास से ही पॉलिटी निकल रही है, इतिहास से ही इकॉनमी निकल रही है, इतिहास से आर्ट एंड कल्चर निकल रहा है, इतिहास से सोशियोलॉजी निकल रही है। तो अगर इतिहास को थॉरली पढ़ लिया तो G S one, G S two, G S three, G S four बाकी सब आसान हो जाएगा। प्लस ऑप्शनल तो आपका इतिहास है ही, ठीक है। तो ये एक सब्जेक्ट काफ़ी जो है वो आपके लिए रास्ते खोल देता है। लेकिन उसके अलावा और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि आपका इंटरेस्ट किस सब्जेक्ट में है ऑप्शनल चूज करने के लिए, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि आपका इंटरेस्ट किसमें है, कौन सा मटेरियल इजीली अवेलेबल है, ठीक है, कहाँ आपको टीचर, आपकी एक्सेसिबिलिटी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो आपका इंटरेस्ट किसमें जा रहा है, ठीक है। अगर आपका इतिहास में इंटरेस्ट नहीं जा रहा, वैसे तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ इतिहास में इंटरेस्ट जागे, क्यों नहीं होना चाहिए, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है इतिहास, ठीक है। और इतिहास के जो पहलू मैं आपको बता रहा हूँ, आई होप ये इंटरेस्टिंग लग भी रहे होंगे आपको। खैर अब हम आगे बढ़ते हैं। सो ये चार कंट्रीज कौन कौन सी, इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल। They found such products in these lands which were high economic worth back home, ठीक है। ऐसे प्रोडक्ट्स उनको मिले जिनका यूरोप में बहुत ज्यादा वर्थ था। आगे आएगा, देखिए मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से वो प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। Subsequently, for the effective utilization of these resources, colonization seemed inevitable. For example, Spain colonized America because they were searching for gold and silver, which they ultimately found by conquering Aztec and Inca empires. ठीक है, एज़टेक आपका सेंट्रल अमेरिकन, इनका आपका, अ, सदर्न अमेरिकन। अब यहां पर आपको समझना है कि colonization, why colonization was inevitable. और यहां पर आपको एक सवाल यह भी आता है, if colonization was so inevitable, why India didn't colonize other countries? Bharat से कोई ऐसी शक्ति क्यों नहीं बनी जिसने अदर कंट्रीज को कॉलोनाइज किया? ठीक है, बहुत ये तो मतलब काफी बच्चों के मन में यही तो वो रहता है ना कि भारत क्यों नहीं कर सका, जब भारत के पास अथाह रिसोर्सेज थे तो भारत क्यों नहीं कर सका। इसका बिल्कुल बेसिक स-, जवाब है कि भारत एज अ नेशन, पूरा इंडियन सबकॉन्टिनेंट एज अ नेशन अंग्रेजों ने बांध के दिया। उससे पहले छोटे-छोटे टुकड़े थे, मुगल एम्पायर था, पूरा इंडियन सबकॉन्टिनेंट उसके कंट्रोल में भी नहीं था। अशोक ने एक समय पर पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट को कंट्रोल में लाया। फिर मौर्य, गुप्तास जो है वो कुछ हद तक पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट को अपने कंट्रोल में ला सके। फिर अलाउद्दीन खिलजी के बाद मोहम्मद बिन तुगलक भी कुछ जो है वो कुछ हद तक इंडियन सबकॉन्टिनेंट, पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट को अपने कंट्रोल पे ला सका।
ठीक है। सो आप ये कह, आप ये कह सकते हैं भारत के केस में कि जो जो मेनलैंड इंडिया के जो भी शासन है उन्होंने सदर्न इंडिया को कॉलोनाइज किया है। कॉलोनाइज भी नहीं किया, वहां उनका इंपीरियलिस्टिक स्ट्रक्चर रहा। कॉलोनाइजेशन का तो ये मतलब है ना कि आपका जो है वो इंडियनाइजेशन नहीं होना चाहिए, राइट। आपकी जो है एलिजेंस मदर कंट्री के साथ रहनी चाहिए। लेकिन भारत में तो भारत का नेचर है, भारत आएंगे कोई तो भारत के ही होकर रह जाएंगे, ये भारत का नेचर है। अंग्रेजों के साथ वैसे ये लागू नहीं हुई बात है क्योंकि वो कॉलोनिस्ट ही थे। तो खैर पहले ब्रिटिशर्स, पहले यूरोपियंस की बात करते हैं, भारत तक कंक्लूजन ले जाएंगे, ठीक है, डरिए मत। नाउ जैसा कि मैं कह रहा था कि high economic worth back home, ऐसे सामान जिनकी इकोनॉमिक वर्थ यूरोप में बहुत ज्यादा है, जैसे कि भारत से आया हुआ सिल्क, साउथ ईस्ट एशिया से आई हुई अफीम, ठीक है, अरेबियन कंट्री से आई हुई अफीम, भारत से आए हुए आइवरी, हाथी दांत पर बनी हुई नक्काशियां, ठीक है। सो ये जो जितनी भी लग्जरी के प्रोडक्ट्स थे, मसाले थे, उन यूरोप में ना मीट को भून लिया जाता है, थोड़ा बहुत उनके पास, थोड़े बहुत मसाले हैं उनके पास, ठीक है, मिर्ची मार्ची डाल के वो काम चला लेते हैं। भारतीय खाना जब वो खाते हैं ना तो इतना, आज भारत का जो खाना है ना इतना फ्लेवर्ड रिच है, कभी आप अच्छा सा मसालेदार भारत का खाना खा के देखिएगा, इतना फ्लेवर रिच है, मुंह में पानी आ जाता है। मेरे बस जस्ट सोचने से ही मुंह में पानी आ गया, राइट। खैर यही मुंह में पानी जो है वो अंग्रेजों के भी आता था। तो वो स्पाइसेस का एक बार जब उनको चस्का लगा था, किसके माध्यम से, बाइजेंटीन एम्पायर के माध्यम से, और वो जब उनसे छूट गया, इसीलिए उनको वो स्पाइसेस चाहिए ही चाहिए थे, वो दिनचर्या का, उनके जीवन का हिस्सा बन गए थे वो स्पाइसेस। और वो स्पाइसेस जब ऑटोमन एम्पायर ने बहुत महंगे दिए और जब रेट ठीक करने की बात करी तो बोला कि इस्लाम कबूल कर लो, तब जो है वो उनको सी ट्रेड रूट जो है वो ढूंढना ही था। लेकिन वो ढूंढने गए थे ट्रेड रूट, लेकिन कर बैठे कॉलोनाइजेशन। क्यों? क्योंकि ट्रेड रूट के माध्यम से उनको ट्रेड करना था, लेकिन ट्रेड का एक बेसिक असूल है maximising the profit and minimising the input. ठीक है, कम से कम इनपुट में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट तभी निकल सकती है अगर आप मार्केट को या तो मोनोपोलाइज कर दो या तो कॉलोनाइज कर दो। तो जो यूरोपियन शक्तियां हैं वो अगर ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अगर उन्हें चाहिए था तो colonisation was inevitable, hence colonisation हुआ भी। क्यों? क्योंकि कॉलोनाइजेशन में आप केवल शासन नहीं करते, आप एक्सप्लॉयटेशन भी करते हैं, और आप सुशासन नहीं करते, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं होती, आपकी कोई जवाबदेही नहीं, आप जवाबदेही नहीं होते, आप कुछ मर्जी करें, जो नेटिव पॉपुलेशन है उसके प्रति आपकी कोई जवाबदेही नहीं होती, आपकी जो एलिजेंस है वो आपकी मदर कंट्री के साथ होती है। सो दैट मीन्स आप जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं, अगर नेटिव कंट्री की पॉपुलेशन भुखमरी से मर रही है, बीमारियों से मर रही है, कुछ भी उनको समस्या हो रही है, उनसे आपको कोई मतलब नहीं है, आपको केवल मुनाफे से मतलब है। इसीलिए भारत में जब रिपीटेटिव अकाल पड़ते रहे अंग्रेजों ने कुछ नहीं किया। भारत में जब बीमारियाँ फैलती रही, अंग्रेजों ने कुछ नहीं किया। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की 95% नेटिव पॉपुलेशन मर गई। कॉलोनाइजर्स, जो कॉलोनाइजर्स हैं उन्होंने कुछ नहीं किया। क्यों? क्योंकि उनकी अलीजेंस है उनकी मदर कंट्री के साथ, ठीक है। और ये सब, ये भावना क्यों आई? ये है प्रॉफिट कमाने की भावना। और जब भी प्रॉफिट कमाने की, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाने की भावना आ जाए ना, समझ लीजिएगा वो कैपिटलिज्म है। तो कैपिटलिज्म बेसिकली क्या है? एक ऐसा ट्रेडिंग, एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम जिसमें प्रॉफिट कमाना जो है वो प्रायोरिटी होती है, जिसके लिए एक स्पेसिफिक तरीके का सोशल ऑर्डर और एक स्पेसिफिक तरीके का पॉलिटिकल ऑर्डर डिजाइन किया जाता है। कैपिटलिज्म पर एक अलग से सेशन लूँगा, बहुत डिटेल में समझाऊँगा। पहले हम colonialism समझ लें, ठीक है। आगे आने वाले कुछ सेशन में आपको मैं कैपिटलिज्म भी समझाऊँगा। वैसे मैं कैपिटलिज्म के बारे में काफी जो है वो बता चुका हूँ आपको, लेकिन एक स्पेसिफिक टॉपिक के माध्यम से, ठीक है। खैर नेक्स्ट देखिएगा, those who settled the middle colonies of New York and Pennsylvania found good farmland that was great for growing food that could be sold in Europe. ठीक है, देखिए ये एग्जाम्पल है। स्पेन ने दक्षिण अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका और दक्षिण अमेरिका को इसलिए कंट्रोल में किया क्योंकि स्पेन को सोना चाहिए था और इस, और इस रीजन से स्पेन को बहुत सोना मिला। ब्रिटेन की कॉलोनीज को सोना तो चाहिए ही था, लेकिन खेती करने लायक भूमि भी चाहिए थी, इसलिए जो पेंसिल्वेनिया है या जो 13 कॉलोनीज यानी कि जो ईस्टर्न कोर्ट कोस्ट लाइन है अमेरिका की, वहाँ पर उन्होंने कॉलोनीज इसीलिए एस्टेब्लिश करी क्योंकि उनको फार्म लैंड जो है वो बड़े लेवल पर मिला वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, similarly the English colonised India because they saw excellent prospect in monopolising trade in spices, cotton, tea, textile, indigo, iron ore and other minerals. And the reason for English colonising of the southern colonies was that the area was good for growing cash crops like tobacco. ठीक है, दक्षिण अमेरिका की कॉलोनीज, दक्षिण अमेरिका में ब्रिटेन ने या कैरेबियन में ब्रिटेन ने कॉलोनीज क्यों एस्टेब्लिश करी? क्योंकि यहाँ तंबाकू लग जाता है बढ़िया, ठीक है। देखिए भारत में आज जो हर कोई तंबाकू का सेवन कर रहा है, तंबाकू जो है वो साउथ अमेरिका से आया है, ठीक है, North America, South America, Central America से आया है बेसिकली, आप मान सकते हैं कैरेबियन वाले रीजन से। भारत से आती है स्पाइसेस, और अंग्रेजों का क्या था सिस्टम कि उनको मोनोपोलाइज करना है। देखिए किसी भी बिजनेस में जो कोई भी अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, उसका जो एपेक्स फॉर्म है वो मोनोपोली है, यानी उस बिज-, उस कोई भी अगर कोई प्रोडक्ट है उसको केवल आप ही प्रिपेयर कर रहे हैं और सभी लोग वो प्रोडक्ट आपसे ही खरीदें, हर बिजनेस पर्सन की यही टेंडेंसी होती है। तो हर एक बिजनेस की नेचुरल टेंडेंसी है मोनोपोली की तरफ बढ़ना, और अंग्रेजों ने जो स्पाइसेस का ट्रेड है उस पर मोनोपोली चाहते थे, इसीलिए भारत पर कंट्रोल होना जरूरी है, क्योंकि स्पाइसेस का ट्रेड तो साउथ ईस्ट एशिया में अन्य देश भी कर रहे हैं, लेकिन भारत का जो पेनिनसुलर पार्ट है वो स्पाइसेस भी प्रोड्यूस कर रहा है, as well as eastern Asia से वेस्टर्न एशिया को कनेक्ट भी कर रहा है। तो जो ईस्टर्न एशिया में स्पाइस प्रोड्यूस कर रहा है वो अंग्रेज भारत से बैठे उनसे वो स्पाइस सस्ते दामों में खरीद रहे हैं, क्योंकि उनके दोस्त डचेस वगैरह वहां पर वो स्पाइस जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं स्पाइस आइलैंड्स में। अंग्रेज बहुत आसानी से बहुत सस्ते में स्पाइस खरीद रहे हैं और फिर उसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। किस रास्ते से? साउथ अफ्रीका के रास्ते से भी, और क्योंकि उनके कंट्रोल में इजिप्ट भी है और रेड सी भी है, और उस रास्ते से भी स्पाइस वो यूरोप पहुंचा रहे हैं। दोनों तो स्पाइस के ट्रेड पर मोनोपोली, कॉटन के ट्रेड पर मोनोपोली, टी इंडिया से आ रही है, ठीक है, कॉफी टी इंडिया से आ रही है, टी साउथ ईस्ट एशिया से आ रही है, तो इंग्लिश ईस्ट इंडियन कंपनी की टी पर 1833 तक मोनोपोली रही, ठीक है। अफीम जो है वो पूरा का पूरा आपका अरेबियन कंट्री से निकल रहा है और साउथ ईस्ट एशियन कंट्री से अफीम निकल रहा है। भारत से भी काफी बड़े लेवल पर ओपियम का ट्रेड हो रहा है, ठीक है। तो ये मोनोपोलाइजेशन का जो खेल हुआ है, ये एक, ये आप रख सकते हैं कि मोनोप-, आप ट्रेड को मोनोपोलाइज कब कर, कर सकेंगे? जब कॉलोनी आपके पास एस्टेब्लिश होगी, ठीक है। देखिए ट्रेड पर मोनोपोली तभी होगी जब प्रोडक्ट भी आप ही क्रिएट कर रहे हैं और बेच भी आप रहे हैं। अगर प्रोडक्ट कोई और खरीद रहा है, आप खरीद के बेच रहे हैं, तो आप मध्यस्थ हैं। आप ट्रू मोनोपोलाइज, आपने जो है वो पूरी तरह से मोनोपोलाइज नहीं किया। पूरी तरह से मोनोपोलाइज तब होता है जब मार्केट भी आप ही का हो, ठीक है, मार्केट भी आप ही की तरह, आप ही की तरफ से डिजाइंड है, ठीक है, प्रोडक्ट भी आप तैयार कर रहे हैं और बेच भी आप ही रहे हैं, सारा सिस्टम आप ही का ही है। इस तरह की ट्रू मोनोपोली क्रिएट करना, करने के लिए आपको कॉलोनाइजेशन करना ही पड़ेगा। ऑलराइट, सो अब समझते हैं रिलीजियस मोटिव्स को, ठीक है। सो पहला पॉइंट देखिएगा, आफ्टर द प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। After the Protestant Reformation many new sects emerged who wanted to practice Christianity as per their own ideas instead of conf- conforming to the religious uniformity required by Anglican Church. अब ये जो एंजेलिकन चर्च है, मैंने बोला ना एंजल लोग जहां आके बसे वो, वो इंग्लैंड कहलाया, तो इंग्लैंड की चर्च जो है वो एंजेलिकन चर्च कहलाई। और मैंने बोला ना प्रोटेस्टेंट चर्च जो है वो प्यूरिटन्स के नाम से इंग्लैंड में एस्टेब्लिश हुई। और ये रिफॉर्मेशन वाला जो सारा फंडा है मैंने रेनेसांस में कराया था कि जो कैथोलिक चर्च के द्वारा की जा रही जो भी उनका डिस्पोटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, उसके खिलाफ जो है वो रिफॉर्मर्स जो खड़े हुए, उन्होंने जो प्रोटेस्ट किया कि हम इस तरह की क्रिश्चियनिटी को नहीं मानते, जो कैथोलिक चर्च ने जो न्यू टेस्टामेंट की व्याख्याएं क्रिएट करी हम उसे उससे सहमत नहीं है, तो जिन्होंने प्रोटेस्ट किया वो प्रोटेस्टेंट कहलाए। तो इस तरह के प्रोटेस्टेंट चर्च जो है वो डेवलप हुए, जिनको पैटर्नाइज किया लोकल राजाओं ने, और हमें जो है वो नेशंस एस्टेब्लिश होते हुए नजर आए चर्चेज के अराउंड। तो उसी तरह का जो चर्च ब्रिटेन में है, जो प्रोटेस्टेंट चर्च ब्रिटेन में है, उसको एंजेलिकन चर्च कहा गया।
सो जो प्रोटेस्टेंट प्रोटेस्टेंटिज्म की जो भावना है वो बेसिक भावना ये है कि आपको कैथोलिक चर्च के मायने नहीं पसंद है ना। सो that mean इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एंजेलिकन चर्च एस्टेब्लिश है तो उसके अलावा और कोई छोटी चर्च अपने आप को एज अ प्रोटेस्टेंट एस्टेब्लिश नहीं कर सकती। लेकिन मैंने आपको बताया धर्म का इस्तेमाल किया जाता है पॉलिटिकल कंट्रोल के लिए। तो अगर ब्रिटेन में एंजेलिकन चर्च है, तो अगर ब्रिटेन में एंजेलिकन चर्च स्ट्रांग है तो उसके अलावा और किसी छोटी चर्च को वो नहीं वहाँ पर काम करने देगी। ठीक है, कैथोलिक चर्च ने किया क्या? कैथोलिक चर्च ने जितना भी क्रिश्चियन लैंड है उन सब के जितने भी किंगडम्स हैं वहाँ पर अपने बिशप्स, अपने आर्क बिशप्स पहुंचाए हुए हैं, और वो आर्क बिशप्स उन राजाओं को अपने कंट्रोल में रखते हैं ताकि अल्टीमेटली जो सोवरेन अथॉरिटी है रिलीजियस मैटर्स में वो कौन रहे? कैथोलिक चर्च। इसी सिस्टम से तो आज़ाद होना चाहते थे ना प्रोटेस्टेंट्स। लेकिन जो प्रोटेस्टेंट चर्च बने उन्होंने अपने आप को जो है, उन्होंने जो कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप करे वो सिमिलर थे कैथोलिक चर्च जैसे। उनकी बस बेसिक जो है वो आइडियोलॉजीज थोड़ी अलग थी, वो थोड़े से कुछ मामले में लिबरल थे, लेकिन बेसिक जो बिहेवियर था वो तो वही था ना उनका जो कैथोलिक चर्च का था कि पॉलिटिकल कंट्रोल लाना। तो जो ऐसे, ऐसे तो प्रोटेस्टेंट के प्रोटेस्ट करने के जो, जो भावना है, ये रिफॉर्म का जो, रिफॉर्म की जो पूरी आइडियोलॉजी है, इसको फॉलो करने वाले लोगों ने जब प्रोटेस्टेंट, बड़े प्रोटेस्टेंट चर्च से जो है वो मतलब उनसे भी वही उनको फीलिंग आने लगी जो कैथोलिक चर्च से मिल रही थी, यानी कि जो बड़े प्रोटेस्टेंट चर्च है जैसी एंजेलिकन चर्च ब्रिटेन का, उन्होंने जब छोटे प्रोटेस्टेंट चर्च को धमकाना शुरू किया कि तुम हमारे कंट्रोल में रहो, तो वो छोटे प्रोटेस्टेंट चर्च ने सोचा कि हम जो है वो ऐसा करते हैं जहां जहां पर नई कॉलोनीज एस्टेब्लिश होती है वहां पर जाते हैं। तो हमें ब्रिटेन से नॉर्थ अमेरिका में छोटे प्रोटेस्टेंट चर्च मूव करते हुए नजर आए। ठीक है, सो आई होप ये फंडा आप समझ, समझ सके होंगे कि देखिए the very nature of Renaissance, Renaissance जो है वो जागृति लाना चाहता था, लेकिन रेनेसांस से जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन निकला, रेनेसांस की वजह से जो मर्केंटलिज्म निकला, रेनेसांस की वजह से जो colonialism निकला, रेनेसांस की वजह से जो प्रोटेस्टेंट चर्च आए, इन सबने, इन सबने क्या किया, इन सबने वही रूप धारण कर लिया जो डार्क एजेस में था। अल्टीमेटली ये कर क्या रहे थे, कंट्रोल ही कर रहे थे ना। लेकिन पहले जो कंट्रोल रोमन कैथोलिक चर्च के पास था, अब अलग-अलग प्रोटेस्टेंट चर्च के पास आ गया। फ्रांस में अलग प्रोटेस्टेंट चर्च, स्पेन में तो कैथोलिक चर्च का ही कंट्रोल है खैर, लेकिन जर्मनी में अलग प्रोटेस्टेंट चर्च, ब्रिटेन में अलग प्रोटेस्टेंट चर्च, ऑस्ट्रिया में अलग प्रोटेस्टेंट चर्च। ठीक है, तो ये एक सिस्टम जो है वो धीरे-धीरे डेवलप होने लगा। तो खैर देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट आएगा, these non conforming religious sect were persecuted as being treasonous to the king as well as to the God. अब जो प्रोटेस्टेंट चर्च है एज वेल एज जो कैथोलिक चर्च है, उन्होंने प्रोटेस्ट करने वालों या अपने, देखिए कैथोलिक चर्च ने प्रोटेस्टेंट चर्च को ट्रेचरस और ट्रीजनस कहा टू द गॉड, और जो प्रोटेस्टेंट चर्च बने उन्होंने अन्य जो जो प्रोटेस्टेंट चर्च की बात नहीं मान रहे, छोटे चर्च या कोई छोटा रिलीजियस सेक्ट क्रिश्चियनिटी के अंदर ही जो डेवलप हुआ, जो प्रोटेस्टेंट किसी मान लीजिए एंजेलिकन चर्च की बात से ही सहमत नहीं है, तो एंजेलिकन चर्च ने उसको जो है वो क्या टाइटल दिया कि तुम ट्रीजनस हो towards over, towards our king as well as our God. ठीक है, वही सेम काम प्रोटेस्टेंट जो है वो कैथोलिक चर्च के साथ कर रहे थे। तो यहाँ से आप जो है वो पूरा क्रिएट कर सकते हैं, पूरा पैटर्न को लिंक कीजिए कि वही सारा खेल है। ठीक है, जो कैथोलिक चर्च कर रहे थे वही प्रोटेस्टेंट चर्च ने भी किया। ठीक है, under such circumstances escape to America where vacant land was available and they were they were at a great distance from their mother country became a very attractive option. These places offered them a place to settle, follow their own conscious conscience in religious matters. तो ये हमने ऑलरेडी एस्टेब्लिश किया है कि अमेरिका जैसी भूमि इन सब रिलीजियस सेक्ट को एक तो सेटल होने की ज़मीन भी देती है, प्लस अपना रिलीजन प्रैक्टिस करने के लिए भी पूरा मौका देती है। अब देखिए रिलीजियस कारण क्या है कॉलोनाइजेशन करने के, ये समझ रहे हैं हम, जिसमें सबसे पहला कारण ये है कि जो कैथोलिक से दुखी है, जो प्रोटेस्टेंट से भी दुखी है, वो कॉलोनीज में जाकर बस गए। ठीक है, और यानी कहने का मतलब वो न्यू फाउंड टेरिटरी में जाकर बसे और धीरे धीरे उन्होंने कॉलोनाइजेशन कर लिया, पहला कारण। दूसरा कारण, जो कैथोलिक चर्च है उसने स्पेन और पुर्तगाल के माध्यम से, स्पेन और पुर्तगाल ने जहां जहां पर भी कॉलोनाइजेशन किया उन्होंने वहां पर कैथोलिक जो कैथोलिक जो क्रिश्चियनिटी है उसको प्रोपोगेट करने का काम किया, उसको प्रमोट करने का काम किया। सिमिलरली ब्रिटेन ने जहां जहां पर कंट्रोल किया वही सेम काम क्रिश्चियनिटी को जो है वो प्रमोट करने का काम एंजेलिकन चर्च ने किया। ठीक है, तो ये क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना दूसरे को क्यों जरूरी है और धर्म का कैसे इस्तेमाल किया जाता है मास पॉपुलेशन को मैनिपुलेट करने के लिए, आइए मैं आपको समझाता हूं। अगर बहुत सिंपल सी बात है, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका अगर पूरा का पूरा क्रिश्चियन होगा, ठीक है, चाहे वो किसी भी तरह का क्रिश्चियन हो, प्रोटेस्टेंट हो, कैथोलिक हो, अगर वो पूरे की पूरी पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट अगर क्रिश्चियन है, ठीक है, तो उनमें एक यूनिटी की भावना है, एक जो है वो यूनिटी है कि हम मतलब उनमें कॉमन फैक्टर क्या है, वो सभी क्रिश्चियन है। तो वो लोग अगर सभी क्रिश्चियन हैं तो किसी क्रिश्चियन लीडर के अगर क्रिश्चियन लीडर ने अगर कोई ऑर्डर दिया तो उनको मोबिलाइज करना आसान हो जाएगा। ठीक है, सो अगर एक पूरा एक बहुत बड़ा जो है वो ज्योग्राफिकल रीजन अगर कैथोलिक चर्च उन सबको जो है वो कैथोलिक क्रिश्चियंस में कन्वर्ट कर देता है सो, उन सबको generation to generation to generation Catholic church अब क्या सिखाएगा कि जो आपका राजा बैठा है और जो पोप है वही आपको कनेक्ट कर रहा है गॉड से, और ये ये जो क्रिश्चियन है, ये जो हमारा जीसस है, इसको आप गॉड मानिए और यही है सब कुछ। धीरे धीरे वो उनके दिमाग में डालेगा कि आपने जो उगाया है वो दे दीजिए अपने लॉर्ड को, ठीक है, जो उगाया है वो चर्च को दस परसेंट दे दीजिए, है ना। तो इससे क्या हो रहा है, धर्म के माध्यम से, यानी कि धर्म का इस्तेमाल करके पॉलिटिकल और इकोनॉमिक गेन किया जा रहा है ना। इसीलिए धर्म को फैलाना इतना इंपॉर्टेंट होता है। और समय आने पर उसी धर्म के नाम पर आप मोबिलाइज कर सकते हो जनता को युद्ध करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए, टैक्स इकट्ठा करने के लिए, टैक्स ना देने के लिए, राइट। जो कि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी में झगड़े का कारण भी बना। चाहे वो कोई इस्लामिक शासक हो, चाहे वो क्रिश्चियन शासक हो, वो चाहते थे जेरूसलाम, कॉन्स्टेंटिनोपल, इस्तानबुल, ये सारा जो रीजन है इसको कंट्रोल करें, ताकि ये जो साउथ ईस्ट एशिया से आने वाला और जो सिल्क रूट है, ये सारा जो ट्रेड रूट है उसके कंट्रोल में रहे। तो जो अरेबियन शासक है उन्होंने इस्लाम धर्म का इस्तेमाल किया जिहाद कराने के लिए, क्योंकि मैंने आपको जिहाद का मायना समझाया था ना कि अगर किसी शासक के पास पैसे देकर वो दस हज़ार सैनिक खरीद सकता है, लेकिन जिहाद का नारा लगवा के वो पचास हज़ार सैनिक खड़े कर सकता है, तो क्यों ना वो जिहाद का नारा लगाए। सिमिलरली क्रूसेड्स के नाम पर अगर क्रिश्चियंस जो है वो होली वॉर करने जा सकते हैं और होली लैंड को कंट्रोल करने के नाम पर वो इकोनॉमिक सेंटर्स को अगर अपने हाथ में लेना चाहते हैं, तो ये बेसिक मेंटेलिटी है। धर्म को इस्तेमाल इसी तरह किया जाता है रूलिंग क्लास द्वारा। और जो जो प्रीस्टली क्लास है वो अपने आप को रूलिंग क्लास के साथ इसलिए जोड़कर रखती है। उन दोनों के बीच में एंशिएंट और मेडाइवल टाइम्स में ये अंडरस्टैंडिंग थी कि धर्म का इस्तेमाल करके प्रीस्टली क्लास प्रीस्टली क्लास जो है वो रूलिंग क्लास साथ में इसलिए जुड़े हुए थे क्योंकि रूलिंग क्लास धर्म का इस्तेमाल करके अपने पॉलिटिकल और इकोनॉमिक गेन को फीड करेगी। सिमिलरली इससे जो प्रीस्टली क्लास है उसका फायदा बना रहेगा क्योंकि उसको भी इकोनॉमिक और पॉलिटिकल गेन हो रहा है, ठीक है, इकोनॉमिक शक्ति बनी रहती है। लेकिन रेनेसांस के बाद मीडिया मेडाइवल एजेस से मॉडर्न एजेस में ट्रांसफॉर्मेशन क्या है कि जो रूलिंग क्लास है इन्होंने अपना इंटरेस्ट जो है वो फ्यूडल लॉर्ड्स और प्रीस्टली क्लास से छोड़कर मर्चेंट्स की तरफ दे दिया, ठीक है। तो अब मर्चेंट्स और जो मर्चेंट्स और मोनार्क्स हैं वो एक साथ हो गए, तो हमें यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज बनती हुई नजर आई, राइट। सो सब ये सब रूलिंग क्लासेस हो गए, जो प्रीस्टली क्लास है, कल्चरल एलिट्स हैं, रिलीजियस एलिट्स हैं, सब अपना पॉलिटिकल इकोनॉमिक गेन ढूंढ रहे हैं। और धर्म का इस्तेमाल आम जनता को मैनिपुलेट करने के लिए और अपने इकोनॉमिक पॉलिटिकल जो है वो एजेंडा फुलफिल करने के लिए यूज किया, मतलब यूज किया जाता है धर्म को बेसिकली। तो धर्म का जो एक्चुअल मीनिंग है ना वो बहुत गहरा है, स्पिरिचुअल मीनिंग है धर्म का। आपको अपने बॉडी को इस यूनिवर्स से कनेक्ट करना है, राइट। आपको मन की शांति के लिए धर्म चाहिए होता है ना, धर्म की जरूरत मन की शांति के लिए, किसी दूसरे पर अटैक करके दूसरे का सर फोड़ के उसकी उसकी अगर प्रॉपर्टी को आप एक्वायर कर रहे हैं तो वो धर्म थोड़ी है, वो तो आप बिजनेस कर रहे हैं साफ साफ, ठीक है। खैर, तो ऐसा चलता आया है, यही इस्लाम में भी हुआ, यही क्रिश्चियनिटी में हुआ, ठीक है, यही जो है वो मतलब भारत के जो वैश्विक जो धर्मी है उन्होंने भी काफ़ी जगह पर ब्राह्मणिकल धर्मों ने भी इसी तरह इस्तेमाल किया है धर्म को, ठीक है, युद्ध करने में और मतलब पॉलिटिकल गेन्स फुलफिल करने में। खैर आगे बढ़ते हैं। In fact the first mass migration from Europe to new lands of America was done by English Puritans, a sect of Protestant Christianity. मैंने को आपको बताया था ना, इंग्लैंड में जो प्रोटेस्टेंट्स हैं उनको प्यूरिटन्स कहा गया, और यूरोप से मास माइग्रेशन करने वाले पहले लोग ये प्यूरिटन्स ही थे, क्योंकि वो एंजेलिकन चर्च से दुखी थे। क्योंकि मैंने बताया ना, एंजेलिकन चर्च ने अपने थोड़े बहुत हाथ मिलाए हुए थे कैथोलिक चर्च के साथ, ठीक है, और एंजेलिकन चर्च जो है वो अपने आप को राजा के साथ जोड़कर रखना चाहता था ताकि वो पूरा उनका जो है वो पॉलिटिकल कंट्रोल बना रहे। तो जो लोग बातें करते थे रिलीजियस लिबर्टी की, उनको एंजेलिकन चर्च प्रोसिक्यूट कर दे रहा था। तो इंग्लैंड से बहुत लोग जो है वो मूव करके अमेरिका आए, ठीक है। Further there was also an urge to spread message of Catholicism around the world. So Catholicism फैलाने की जो जरूरत थी वो तो, वो तो मैंने आपको समझाया ही, ठीक है। So during the age of discovery, the Catholic Church, a major effort started to spread Christianity in New World by converting indigenous people. Spain और पुर्तगाल ने, खास तौर पर पुर्तगाल को तो इतना बड़ा बीड़ा दिया था ना पोप ने कि जहां जहां पर कॉन्कर करो सबको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दो। तो जब पुर्तगाली भारत आए तो उन्होंने बहुत कोशिश करी भारतीयों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने की। इनफैक्ट अकबर तक को वो कन्वर्ट करना चाहते थे, अकबर की पूरी काउंसिल को कन्वर्ट करना चाहते थे, कामयाब नहीं हो सके, ठीक है। लेकिन भारत में काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन को वो कर गए, ठीक है, क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट। सो कैथोलिसिज्म बड़ी मात्रा, और इसका मतलब ये नहीं है कि जो एंजेलिकन्स हैं उन्होंने कन्वर्जन नहीं किया। 1813 के बाद अंग्रेजों ने जो एंजेलिकन्स को भारत में आने दिया, उन्होंने बहुत कन्वर्जन कराए भारत आके। आज तक कन्वर्जन हो रही है, एंजेलिकन्स आज तक करवा रहे हैं कन्वर्जन भारत में, ठीक है। Also, the establishment of Christian missions went simultaneously with colonizing efforts of European powers such as Spain, France and Portugal. Christian missions और कॉलोनाइजेशन दोनों साथ में चल रहे हैं। In fact colonization and religious conversion were seen as complementary to each other. यहां पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, कॉलोनाइजेशन करने का मतलब क्या है? किसी टेरिटरी को आपने जीता, वहां की नेटिव पॉपुलेशन को अपने कंट्रोल में लिया, उनके सारे रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और कहां पर मुनाफा जा रहा है? मदरलैंड को। यह है कॉलोनाइजेशन।
लेकिन उन लोगों को जीतना, उनके रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए उनको अपने साथ जोड़ना ज़रूरी है। हेंस उन सबको अगर आप अपने धर्म में कन्वर्ट करा देंगे तो ये प्रोसेस स्मूदन हो जाता है और ज़्यादा, हेंस द कन्वर्जन। ठीक है, सो colonialism के साथ कन्वर्जन जो है वो साथ में चला, क्योंकि मैंने आपको बताया ना, अगर सभी क्रिश्चियन होंगे तो आपका काम आसा-, काम आसान हो जाएगा, धार्मिक कॉन्फ्लिक्ट नहीं क्रिएट होगा। सो जिन लोगों का आपको फायदा उठाना है वो सभी अगर क्रिश्चियन हैं, उन सभी को अगर आप क्रिश्चियन बना देंगे तो क्रिश्चियन लाइंस पे आप उनका जो है वो एक्सप्लॉयटेशन कर सकते हैं आराम से, कोई इशू नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। अब देखते हैं पुश फैक्टर क्या है, ऐसा क्या धक्का था जिसकी वजह से कॉलोनियल कॉलोनाइज करना ही पड़ा। पुश फैक्टर देखिए क्या क्या है। सबसे पहला पॉइंट देखिएगा, the enclosure movement, taking land out of cultivation and converting into pasture land for sheep was creating a surplus population. Sheep raising being more profitable than traditional agriculture required fewer laborers. The new lands in America gave these unemployed a place to work. Colonization की जरूरत इसलिए थी क्योंकि यूरोप में जो है वो खेती धीरे-धीरे कम कर रहे थे लोग और खाली भूमि को एक्वायर कर रहे थे और उस पर भेड़ बकरियाँ जो है वो यानी कि उसमें पाश्चरिंग का वो काम कर रहे थे, पशु को पाल रहे थे लेकिन मीट के लिए, दूध के लिए एग्रीकल्चर नहीं कर रहे थे। और इस काम में जो है वो कम लगते हैं लोग। आपके पास एक दो घोड़े हो, दो तीन कुत्ते हो, तीन चार आदमी मिलके जो है वो बड़ा सा फॉर्म जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। काफ़ी सारे शीप्स को आप जो है वो हर्ड कर सकते हो। सो हर्डिंग में लेबर लगता है कम, तो बहुत सारे लोग हो गए बेरोजगार। अब इन बेरोजगार लोगों को रोजगार प्रोवाइड करना है तो कॉलोनाइज कर दो। तो अमेरिका को इसलिए बड़े लेवल पर कॉलोनाइज किया गया, एक कारण ये है। ठीक है, ये पुश है कि इतना अनएम्प्लॉयड लोगों को, इतनी बड़ी संख्या में यूरोप में जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं इनको एम्प्लॉयमेंट देना है, अगर बेशक लेबर में ही देना हो तो कॉलोनीज एस्टेब्लिश करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, also a surplus was occurring in upper class as second and third born sons were looking for work since England followed the primogeniture law of inheritance whereby all the wealth and land was acquired by elder son. अब प्रीमोजेनिचर का मतलब क्या होता है कि देखिए, प्रीमोजेनिचर का मतलब है पिता के जाने के बाद जो ज्येष्ठ पुत्र है उसके हाथ में सारी संपत्ति, सारा पैसा, सारी धरती आ जाएगी। तो इसका मतलब जो दूसरा और तीसरा पुत्र होगा अगर है तो वो तो बेरोजगार हो गए। तो इस तरह यूरोप में बहुत बेरोजगारों की संख्या बढ़ गई। तो इन बेरोजगारों को कहाँ भेजा जाएगा? जो नई नई कॉलोनीज एस्टेब्लिश हुई है वहाँ गए और उन्होंने फर्दर कॉलोनाइजेशन किया। क्योंकि कॉलोनाइजेशन का मतलब क्या है, अगर न्यू फाउंड लैंड में अगर आपने खेती कर दी तो आपने कॉलोनाइज कर दिया उसे। ठीक है, तो अमेरिकन कॉन्टिनेंट जो खाली था उस पर खेती करते गए, कॉलोनाइज होता गया। ठीक है, और लोग आते गए यूरोप से, वो फर्दर खेती करते गए, कॉलोनाइज होता गया। ठीक है, These people migrated to the America which was seen as a land of opportunities and possibilities. इसीलिए अमेरिका को, खासकर यूएस को लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कहा जाता है, क्योंकि जब यूरोपियन अमेरिका में लैंड हुए ना, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में, तो वहाँ के नेटिव पॉपुलेशन से उनका बहुत पंगा हुआ, ठीक है, बहुत झगड़ा हुआ। लेकिन यूरोपियंस अपने साथ बेटर कल्चर, बेटर हथियार, बेटर टेक्नोलॉजी लेकर आए थे, तो they overpowered those natives, right. Natives को उन्होंने ओवर पावर कर दिया, कई नेटिव्स बीमारी से मर गए। मैंने बोला ना 95% population of native Americans died due to diseases, ठीक है, बीमारियों से 95% पॉपुलेशन मर गई। आगे मैं डिस्कस करूँगा उनको। सो यहाँ पर आपको यह समझना है कि अपॉर्चुनिटीज थी बहुत सारी, इसलिए लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज कहा जाता है। Thus, the colonization of Americas and subsequently of the rest of the world by European powers was multifactorial in origin. तो इस तरह हमें समझ आया कि कॉलोनाइजेशन इज मल्टीफैक्टोरियल, कोई एक इकोनॉमिक कारण नहीं है। हमने इतने सारे कारण देखे, बहुत सारे कारण थे, ठीक है। Also different countries were motivated by different reasons, but the unifying factor among these colonial nations was the spirit of God, uh, spirit, spirit of God, gold and glory, which were the ultimate catalyst of exploration as well as colonization. ये है God, gold and glory. God का मतलब कि हमें जो है वो अपना जो क्रिश्चियनिटी है ये फैलानी है। दूसरी चीज गोल्ड मिलेगा हमें, सोना मिलेगा, ठीक है, एक्वायर करेंगे हम संपत्ति। तीसरी चीज ग्लोरी होगी, जिन राजाओं ने कॉलोनाइजेशन किया, ठीक है, उनका इतिहास में नाम छपा है, राइट, एटलीस्ट यूरोप के इतिहास में तो छपा ही है। So in which gold symbolizes the economic reason, God denotes the religious motives, and glory implies the desire of, of sailors and kings be remem-, remembered forever. अब देखिए, क्रिस्टोफर कोलंबस ने भले ही बहुत समय बाद में अमेरिका की खोज करी हो, लेकिन इतिहास याद रखेगा कि क्रिस्टन, क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज करी, ठीक है, ग्लोरी जुड़ गई ना उसके नाम से। अब क्रिस्टोफर कोलंबस भले ही साइड में बैठा रहता हो, उसके नाविक सारे काम करते हो, लेकिन नाम किसका जुड़ता है? क्रिस्टोफर कोलंबस का। क्रिस्टोफर कोलंबस से पहले जो है वो पुर्तगालियों ने, अन्य पुर्तगालियों ने South America, Newfoundland, Florida वगैरह, ठीक है, ये सब ढूंढ लिए थे। वाइकिंग्स ने न्यू फाउंडलैंड, अ, कनाडा की कई सारी भूमि जो है बहुत पहले से उन्होंने एक्सप्लोर कर लिया था इसे। लेकिन ग्लोरी किसके नाम के साथ जुड़ी है? क्रिस्टोफर कोलंबस, ठीक है। आगे देखिए, सो एक तो ये सब पुश फैक्टर्स हैं, इसलिए कॉलोनाइज करने पर लोगों ने जो है वो पुश किया, क्योंकि ब्रिटेन, फ्रांस, पुर्तगाल ये आपस में जो है वो ग्लोरी, गोल्ड और गॉड के लिए लड़ रहे थे कि हमारा, हमारा जो है वो एंजेलिकन चर्च या हमारा प्रोटेस्टेंट चर्च या हमारा कैथोलिक चर्च का सिस्टम होना चाहिए, हमें सबसे ज़्यादा गोल्ड चाहिए या हमारे नाम पर ग्लोरी हो, हमें इतिहास याद रखे। तो सभी राजा, सभी नाविक यही चाहते थे।
ठीक है, ये तीन चीजें जो है वो पुश फैक्टर में आ जाती हैं। अब देखते हैं इंपैक्ट ऑफ colonialism क्या हुआ। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज अब आई हमारी कि इस colonialism का इंपैक्ट क्या है। सबसे पहले हमने देखा colonialism है क्या, दूसरा हमने समझा colonialism के कारण क्या है, colonialism क्यों हुआ उसके कारण क्या है, और तीसरा आएगा अब इंपैक्ट क्या है colonialism का। तो सबसे पहला इंपैक्ट है द कोलंबियन एक्सचेंज। अब ये जो कोलंबियन एक्सचेंज है it is not from Colombia, Colombia से नहीं, ठीक है, लेकिन ये क्रिस्टोफर कोलंबस के नाम पर है। आइए पॉइंट्स के माध्यम से देखते हैं। The Columbian Exchange named after Christopher Columbus in the name given is the name given to the exchange of diseases, ideas, food crops and populations between New World and the Old World following the voyage of America by Christopher Columbus in 1492. 1492 में जब क्रिस्टोफर कोलंबस ने एक बड़े लेवल पर एक स्थायी तरीके से एक पूरा मतलब वेल डिफाइंड सी रूट जो उसने ढूंढ दिया, कनेक्ट कर दिया न्यू फाउंड लैंड को ओल्ड वर्ल्ड से या न्यू वर्ल्ड को ओल्ड वर्ल्ड से, तो उसके साथ क्या हुआ, उसके साथ शुरू हो गया ट्रेड। किसका? यूरोप का, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका से। सो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में गुड्स का तो ट्रांसपोर्टेशन, गुड्स का ट्रेड तो हुआ ही, लेकिन सबसे बड़ी समस्या हुई बीमारियों का ट्रेड। देखिए यूरोप में इंसान जो है वो नेचुरली पहुँचा अफ्रीका के माध्यम से, ठीक है, जमीनी मार्ग से, and it was a gradual process, it took thousands and thousands of years, ठीक है। तो अटलांटिक पार करके जब मानव अचानक से नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका नहीं पहुँचा था, उससे पहले होमोसेपियंस जो अफ्रीका से निकलकर Indian subcontinent, China, South East Asia, Europe के कई सारे क्षेत्र में, एशिया के हर क्षेत्र में या अफ्रीका में के पूरे सब सभी रीजन्स में जा जाकर जहां जहां बसा था, वहां पर जो भी माइक्रोब्स उसको मिले इंसान को, उसके प्रति उसने धीरे धीरे क्या की, इम्यूनिटी डेवलप करी। शुरू में मरे भी होंगे ऑब्वियसली। जिन जानवरों के साथ इंसान ने रहना शुरू किया, चाहे वो यूरोपीय हो, भारतीय हो, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया के हो, जिन जानवरों के साथ इंसान ने रहना शुरू किया उनके साथ जो बीमारियाँ आई उनके प्रति धीरे धीरे इंसान ने इम्यूनिटी जनरेट कर ली। हमारा इम्यून सिस्टम नई बीमारी के प्रति धीरे धीरे कुछ सालों में इम्यूनिटी जनरेट कर लेता है, generation to generation immunity generate हो जाती है। That means China, South East Asia, India, Arabia, ठीक है, और रशिया, यूरोप, अफ्रीका, इन सभी इस, इस सारे पूरा ज्योग्राफिकल रीजन की जितनी भी बीमारियाँ हैं ना, वो लोगों तक पहुँच चुकी थी और इम्यूनिटी जो है वो इस पूरे रीजन के लोगों की जो है वो आपस की जो बीमारियाँ हैं उसके प्रति इम्यूनिटी बन गई थी। That was the old world ना। ओल्ड वर्ल्ड हजारों सालों से ट्रेड कर रहा था, तो इनकी बीमारियाँ आपस में जो है ये इम्यूनिटी जनरेट कर चुके थे। वैसे समय समय पर जो है वो, अ, प्लेग्स आए हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द बीमारियाँ जो है वो इम्यूनिटी जनरेट कर चुके थे उन, उनकी, ठीक है।
लेकिन जब ये यूरोपीय लोग नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में गए और वहाँ की जो नेटिव पॉपुलेशन थी जिनका कभी भी सामना नहीं हुआ नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के लोगों से, सॉरी यूरोपियन और अफ्रीकन लोगों से, और यूरोपियन और अफ्रीकन, यूरोपियन और एशियन, यूरोपियन और चाइनीज, इन सब लोगों का हजारों सालों से आपस में मिलना जुलना हो रहा है, तो इनकी बीमारियाँ जो हैं वो एक दूसरे के साथ चली गई हैं, राइट, इम्यूनिटी जनरेट कर चुके हैं ये। तो जब यूरोपियन नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में गए तो जो यूरोपियंस की बॉडी पे जो पैथोजेंस थे, जो यूरोपियन जानवरों, यूरोपियन जोग्राफिकल माहौल में रहने की वजह से उनके शरीर में थे, वो जब इनकाज और एज़टेक्स के शरीर में गए तो उनके शरीर में तो थी ही नहीं उस तरह की इम्यून सिस्टम, तो बीमारियों के चपेट में आ गए इनकाज और एज़टेक्स और 95% पॉपुलेशन उनकी वाइप आउट हो गई, मर गए वो लोग। 95% पॉपुलेशन, लगभग आप ये मान के चलिए 1 करोड़ से 10 करोड़ के बीच में पॉपुलेशन जो है वो उनकी खत्म हो गई, ठीक है। सो इसे कहा जाता है कोलंबियन एक्सचेंज। देखिएगा, invasive species including communicable diseases were a by product of the exchange. अब इसका मतलब ये नहीं है कि केवल यूरोप और अफ्रीका से नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका बीमारियाँ गई, सेम चीज वही है। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के जो लोग थे उनके शरीर में जो बीमारियाँ थी वो यूरोप के लोगों में आई, ठीक है। लेकिन यूरोप के लोग जो हैं वो रिलेटिवली, जो यूरोपियन पीपल हैं, जो अफ्रीकन लोग हैं, उनकी इम्यूनिटी जो है वो डेवलप्ड थी इन सब पैथोजेंस के लिए। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी जो है वो काफ़ी सारे बीमारियों के प्रति उनके शरीर में इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी थी। तो जो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका से जो पैथोजेंस आए उनसे उनका शरीर लड़ लिया, लेकिन जो यूरोपियंस अपने साथ बीमारियाँ लेके गए, लेके गए North America South America, native population उन बीमारियों को नहीं सह सकी एंड बहुत मास लेवल पर वो लोग मरे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, the changes in agriculture significantly altered global populations. Agriculture में जो चेंज आया है, धीरे धीरे ऐसे चीजों का एग्रीकल्चर होने लगा। भारत में फॉर एग्जाम्पल, भारत में आलू हर घर में बन रहा है और लगभग मतलब बहुत सारी डिशेस जो हैं वो आलू की हैं। और आप ध्यान देंगे आलू भारत का है भी नहीं, आलू भारत पुर्तगाली लेकर आए, आलू जो है वो साउथ अमेरिका का प्रोडक्ट है, पेरू का, ठीक है। तो आलू भारत का स्टेपल फूड कैसे बन गया? क्योंकि आलू जो है वो कार्ब्स है, कार्ब्स से मिलती है एनर्जी, ठीक है, और आलू का प्रोडक्शन पड़ता है सस्ता। तो आलू अगर भारत मास प्रोड्यूस करेगा तो मास फीड कर सकता है, तो मजदूरों का खाना बन जाता है एक तरह से, पीजेंट्स फूड बन जाता है आलू, ठीक है। तो आलू इज बेसिकली पीजेंट्स फूड। तो इस तरह की जो है वो एग्रीकल्चरल जो चेंजेस आए इससे पॉपुलेशन में भी चेंज आए, ठीक है। देखते हैं आगे एक्सप्लेन करूँगा। The most important developments under the Columbian Exchange were the cultural exchanges and the transfer of the people, both enslaved and free, between continent. देखिए, हमें यहाँ पर तीन कॉन्टिनेंट्स के बीच का ट्रेड समझना है, एशियाटिक कॉन्टिनेंट की बात नहीं करेंगे हम, ठीक है। कौन कौन से? यूरोप, अफ्रीका और अमेरिकाज। अमेरिकाज में नॉर्थ, सेंट्रल और साउथ तीनों की बात कर रहा हूं मैं, है वो दो अलग अलग कॉन्टिनेंट, लेकिन एक साथ कंसीडर कर रहे हैं हम उन्हें क्योंकि न्यू फाउंडलैंड है, right. So North America, South America, Central America, एक साइड यूरोप और नीचे क्या आएगा आपका अफ्रीका। इनके बीच में ट्रेड कैसे चला आइए मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन देखिए यहां पर किस किस चीज का ट्रेड हो रहा है, कल्चरल एक्सचेंज हो रहा है, पीपल का ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। The terms old world, Asia, Africa and Europe, ध्यान से देखिएगा, ओल्ड वर्ल्ड क्या है, Asia, Africa and Europe, and new world Americas. Americas क्या, north, central and south, are use for the purpose of distinguishing between the world's major ecozones. समझ रहे हैं ना, दो इकोजोन है, अटलांटिक की वजह से अमेरिकाज एक अलग इकोजोन है, लेकिन अफ्रीका, एशिया और यूरोप जो है वो आपस में जुड़े हुए हैं, लैंड रूट है स्पेसिफिक उनके लिए, ठीक है। अमेरिकाज के लिए लैंड रूट नहीं है। अब आप कहेंगे रशिया से जा सकते हैं आप वहां से, तो वो बहुत दूर है, ठीक है। मेनलैंड यूरोप और मेनलैंड एशिया से बहुत दूर है, इतना दूर जाकर किसी ने ट्रेड नहीं किया, ठीक है, साइबेरिया में इतना डीप जाकर। वैसे पॉइंट ये भी सही है कि एशिया से जो लोग माइग्रेट करके गए हैं नॉर्थ अमेरिका, वो उसी रास्ते से गए हैं, रशिया से, अलास्का से नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी चाहिए वैसे। लेकिन स्टिल मास पॉपुलेशन जो है वो नहीं माइग्रेट हुई उस रास्ते से, ठीक है, मास पॉपुलेशन जो है वो समुद्री रास्ते से ही गई है। खैर, the term new world Mundus Novus in Latin was first coined by Florentine explorer, Florence से था तो फ्लोरेंटीन एक्सप्लोरर, फ्लोरेंस जो है वो इटली के पेनिनसुला में एक डेवलप हुआ था एक शहर, ठीक है, after Renaissance. So Florentine explorer Amerigo Vespucci in let, in letter titles Mundus Novus, उसने एक लेटर लिखा मंडस नोवस नाम का, वहां से न्यू वर्ल्ड जो है वो टर्म मिला है अमेरिकाज को। किसने दिया है? अमेरिगो वेस्पूची। तो अमेरिका जो लैंड कहा गया है ना न्यू वर्ल्ड, ठीक है, और नॉर्थ अमेरिका जो साउथ अमेरिका हम कहते हैं, जो अमेरिका वर्ड है वो इस अमेरिगो वेस्पूची व्यक्ति के नाम से निकला है, ठीक है। अब देखिए इस इमेज के माध्यम से, this is the Columbian exchange, ठीक है। यहां पर आप बहुत क्लियरली देखिए कि अमेरिका से यूरोप क्या जा रहा है और यूरोप से अमेरिका क्या क्या आ रहा है। तो अमेरिका से अब देखिएगा इनमें से New Newfoundland, new, new world इसलिए कहा गया क्योंकि जो अमेरिका की जो भी प्रोडक्ट है वो पहली बार मिले यूरोप को, यूरोप को पहली बार मिले तो एशिया भी पहली बार आए। सो दैट मीन्स इधर से ना देखिए अमेरिका से जो यूरोप जा रहा है जितना भी सामान है, अब आप देखिएगा इंडिया में कितना सामान आया है यहाँ, ये सब, ठीक है, ये चीज़ें इंडिया में आई हैं या नहीं आई हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सारी चीज़ें कहाँ से निकली हैं, अमेरिका से, ठीक है। So tobacco is not indigenous to India, tobacco India में नहीं उगता था, बहुत एक अलग तरीके का टोबैको उगता है, ठीक है, लेकिन जो टोबैको आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है वो इंडिया में नहीं उगता। उसके अलावा पंपकिन, ठीक है, quinine, turkey, sweet potato, squash, pineapple, avocado, peppers, cassava, cocoa bean, peanut, potato, tomato, corn beans, beans, vanilla, ये सारी चीज़ें जो आज हम खुलकर भारत में यूज़ कर रहे हैं कोई भी भारत की नहीं है। और दूसरी साइड यूरोप से क्या गया, तो देखिए यूरोप से कॉफ़ी बीन्स गई, peach, pear, olive, citrus fruits, banana, honey bee, sugar cane, onion, livestock, turnip, grape और डिसीजेस, बीमारियाँ। बीमारियाँ कौन कौन सी देखिए, small pox, small pox, influenza, typhus, measles, malaria, diphtheria, whooping cough, और ये डेडली बीमारियाँ, और इन बीमारियों ने 95% पॉपुलेशन मार दिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, this is the Columbian exchange, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, over the time food habits of people on both sides diversified, leading to reduction in hunger and population increases, ठीक है। फूड, अब देखिए आलू मिल गया, और जैसे ही आलू मिला ना यूरोप को, पॉपुलेशन में बूम आ गई कसम से, क्योंकि कार्ब्स का इतना इंपॉर्टेंट सोर्स मिल गया। देखिए आलू और बटर दो ऐसी चीजें अगर आप यही खाते रहेंगे तो जिंदा रहेंगे, ठीक है। तो आलू कार्ब्स का एक बहुत जबरदस्त स्रोत, और यूरोप में आलू बड़े लेवल पर उग सकता है क्योंकि ठंडा है यूरोप, आलू यूरोप में बहुत बड़े लेवल पर उग रहा है, तो भुखमरी का जो है वो वहां पर सॉल्यूशन मिल गया उनको आलू के रूप में। Similarly the exchange also occurred in fields of military technology, ideology, customs and so on, ठीक है, एक्सचेंज तो हुआ ही। It led to benefit of European colonisers at the cost of indigenous population. इससे हुआ क्या फायदा, किसको हो रहा था इससे? कॉलोनाइजर्स को। नुकसान किसको हुआ? इंडिजिनस लोगों को। ऑब्वियसली कॉल, जो colonialism है उसका फायदा ऑब्वियसली कॉलोनाइजर को होता है और नुकसान हमेशा इंडिजिनस जो है वो पॉपुलेशन को होता है। तो ये तो कैरेक्टरिस्टिक मैंने आपको बताया ही नहीं ना, बताया ही ना कि अगर आप कॉलोनाइज कर रहे हैं तो आप वहां की पॉपुलेशन को पॉलिटिकली सब्जुगेट करेंगे और फिर उनके सारे नेचुरल रिसोर्सेज को आप एक्सप्लॉइट करेंगे, नेचुरल एज वेल एज जितने भी, जिस भी तरह के रिसोर्सेज वहां पर अवेलेबल हैं। अब देखते हैं impetus to slave trade. Slave trade को धक्का कैसे लगा? स्लेव ट्रेड को जो है वो मोटिवेशन या पुश या उनको स्लेव ट्रेड की शुरुआत कैसे हुई, ठीक है।
समझाऊंगा। To effectively utilize the resources, colonizers needed immense amount of labour. North America, South America मिल गया था उन्हें। अब इतनी बड़ी भूमि पर खेती करने के लिए क्या चाहिए? लेबर चाहिए। यूरोप में धीरे धीरे जो है वो किसकी तरफ बढ़ रहे हैं? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की तरफ। तो वहां पर भी क्या चाहिए? लेबर चाहिए। तो कॉलोनाइजर्स के पास अचानक से जो है वो लेबर्स की मांग जो है वो बढ़ गई। During the initial years, the European settlers met labor requirements by enslaving the population. शुरू में नेटिव, शुरू में क्या करते थे कॉलोनाइजर्स की जो नेटिव पॉपुलेशन है उसको क्या करते थे? स्लेव बना लेते थे। However, the decline in the native population, mostly from European diseases, forced exploitation and atrocities, meant that new ways had to be devised to obtain cheap labor. देखिए नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका की बात हो रही है बाय द वे अभी, ठीक है। तो यूरोप से नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका जब गए यूरोपियन, तो वहां के लोगों में फैल गई बीमारियां। पचानवे परसेंट लोग तो मर गए। शुरू में स्लेव बनाए होंगे और वो स्लेव धीरे धीरे खत्म हो गए। अब अगर स्लेव खत्म हो गए तो यूरोपियन को लाया गया, और अगर यूरोप अब और धीरे धीरे जो है वो नया पैच ऑफ लैंड जीतते गए जीतते गए कॉलोनाइजर्स, कॉलोनीज का साइज बढ़ता गया और और ट्रेडर, जो ट्रेडर्स को स्लेव या लेबर्स की डिमांड जो है वो बढ़ती गई, लेकिन नेटिव जो मरते जा रहे थे। ऐसे में और पॉपुलेशन कहाँ से लाई जाए, तो उसका जवाब है अफ्रीका। ठीक है, It was in this context that importing slaves from Africa emerged as a lucrative alternative. ठीक है, क्यों? क्योंकि अफ्रीका के लोग जो हैं वो काफ़ी लंबे समय थे, समय से यूरोप के साथ थे, ठीक है, टच में थे, उनके बीच में बीमारियों का, बीमारियां फैलती थी लेकिन इतने बड़े लेवल पर नहीं। 95% पॉपुलेशन मर जाना बहुत बड़ा आंकड़ा है, ठीक है। सो अफ्रीकन स्लेव्स का यूज, अफ्रीकन स्लेव्स को ले जाया गया अफ्रीका से कहां पर? नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, ठीक है। तो यहां पर मैंने आपको समझाया था कि ये स्लेव कैसे क्रिएट किए जाते हैं। ऐसा तो है नहीं आप भागेंगे किसी अफ्रीकन लोग आदमी के पीछे, उसको पकड़ लेंगे और डाल लेंगे उसको गाड़ी में और ले जाएंगे उसको आप स्लेव कर, स्लेव बनाने, ऐसा भी हुआ है, ठीक है, हंट भी किया गया स्लेव्स को। लेकिन मुख्य तौर पर कैसे स्लेव क्रिएट किए जाते हैं, तो मान लीजिए जिस, जो भी अफ्रीकन ट्राइब है उसके ट्राइबल लीडर को बुलाया मर्चेंट ने अपने पास कि ये लो तुम्हें हम अच्छा जो है वो हथियार देते हैं, तुम्हें हम अच्छा कपड़ा देते हैं, सारी सुख सुविधाएं सब, सब कुछ प्रोवाइड करेंगे, लेकिन एक काम कर दो, अपनी जितनी भी ट्राइब है ना, जितने भी लोग हैं उनको हमारी एक बार शिप में बिठा दो तुम। तो जो ट्राइबल लीडर है वो इतना सारा सोना चांदी और मतलब सारी सुख सुविधाएं एकदम पाकर जो है वो खुश हो गया। कहाँ उनको बीहड़ों में शेरों से लड़, हाइनास से लड़ना पड़ता था, विल्ड बीस्ट के पीछे भागना पड़ता था। वो जो ट्राइबल लीडर है उसकी चांदी हो गई। उस ट्राइबल लीडर के कहने पर उसकी पूरी ट्राइब जो है वो अंग्रेजों की शिप में बैठ गई। एक बार अंग्रेजों की शिप में वो बैठ गए तो अब तो वो स्लेवरी की तरफ बढ़ गए। So that means European traders ने अफ्रीकन ट्राइबल लीडर्स को ब्राइब करके उनके ट्राइबल लीडर्स की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको एंसलेव किया है, खरीदा है उनसे। ठीक है, सिमिलरली भारत में भी हुआ। भारत में जो ब्राह्मणिकल कल्चर फैल रहा था तो क्षत्रिय क्लास कैसे जनरेट हुई है बताता हूँ। तो जो ब्राह्मणिक लोग हैं उनको मान लीजिए किसी ब्राह्मण को वक्टकों ने एक पैच ऑफ लैंड दे दिया, ठीक है, वहाँ पर जाकर वो ब्राह्मण जो है वो एस्टेब्लिश कर लिया उसने अपने आप को, लेकिन आसपास ट्राइब्स थी, उस ट्राइब ने दंगा कर दिया कैसे यहाँ पर रह रहे हो तुम, मार देंगे तुम्हें। तो उस ब्राह्मणिकल जो भी पूरा इंस्टीट्यूशन लेकर चलते थे अपना, वो उसने ट्राइबल लीडर को बुलाया, तुम आओ अपने हमारे पास आओ, तुम हो आज से क्षत्रिय, तुम्हें क्योंकि तुम लड़ना जानते हो, ट्राइबल लीडर हो, तुम हो क्षत्रिय, और तुम्हारी तुम्हें जो है वो स्पेशल स्टेटस देते हैं हम, तुम्हें मौका देते हैं कि हम तुम जो है वो दरबारों में बैठ सको, राज मतलब शहरों में आ सको, इस जंगल को छोड़ के सारा भोग विलास सब तुम्हें प्रोवाइड करेंगे हम, बदले में तुम्हारी जो पॉपुलेशन है इसको हमारे लिए काम करवाना शुरू करो। तो ट्राइबल लीडर भारत का भी मान गया, उस ट्राइबल लीडर को मिल गया क्षत्रिय का टाइटल, उसकी जनता को मिल गया शूद्र का टाइटल। ठीक है, इस तरह जो है वो भारत में भी वही सेम पैटर्न भारत में फॉलो हुआ है, वही सेम पैटर्न अफ्रीका में फॉलो किया है। किसने? मर्चेंट्स ने। कौन से मर्चेंट्स? यूरोपियन कॉलोनाइजर्स। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा। खैर ये जो भारत में किस तरह हुआ है ये मैं आपको डिटेल में आगे एक्सप्लेन करूँगा, लेकिन यूरोप में किस तरह स्लेव्स जो हैं वो बहलाया फुसलाया गया, ठीक है, क्योंकि आप जो है मतलब अफ्रीकन लोगों को ही स्लेव क्यों बनाया गया, भारतीयों को इतने बड़े लेवल पर स्लेव क्यों नहीं बनाया गया? भारत में भी तो बहुत पॉपुलेशन थी, वो भी तो भूखे मर रहे थे, लेकिन यूरोपियन लोग लंबे चौड़े डील डॉल में मतलब एक आइडियल स्लेव बन जाता है एक यूरोपियन पुरुष या महिला दोनों ही, क्योंकि लंबे चौड़े हैं और स्लेव का काम क्या है, शारीरिक जोर होना चाहिए स्लेव में। तो, तो ब्लैक्स आर आइडियली, मतलब यूरोपियंस के लिए ब्लैक जो है वो उनको स्लेव, उनको एंसलेव करना आसान भी था और वो बेटर स्लेव्स भी बन सकते थे। एंसलेव करना आसान इसलिए था क्योंकि उनके ट्राइबल लीडर्स को आसानी से खरीदा जा सकता था। भारत में ऑलरेडी लोग जो है वो प्रॉस्पर थे, उनको खरीदना जो है वो मुश्किल था रिलेटिवली। ठीक है, नाउ नेक्स्ट चीज देखिएगा, native workers were replaced by African imported through a large number of commercial slave trade. Slaves who were taken aboard slave ships to the Americas were primarily obtained from their African homelands by coastal tribes who captured and sold them, sold them mercenaries and armies.
And themselves captured people from Africa to be transported across Atlantic and slaves for, for the colonies. ठीक है, अब जैसे अफ्रीका की ट्राइब है जूलूज है, ठीक है, तो अफ्रीका की जो ट्राइब्स है ना, किसी एक ट्राइब को हथियार दे दिए, ठीक है, और वो ट्राइब जो है वो अब दूसरी ट्राइब, और उन दोनों ट्राइब्स में, अफ्रीकन ट्राइब्स में हमेशा से झगड़ा चला आ रहा है। एक ट्राइब को ना यूरोपियन ने हथियार दे दिए कि ये लो बेटर आप जो है वो कवच लो, गोलियाँ चलाओ तुम, वो भाले तलवार है उनके बाद तुम गोलियाँ चलाओ। दो ट्राइब्स आपस में लड़ना शुरू हो गई, ठीक है, और जिस ट्राइब को फेवर दिया, जिस ट्राइब को जो है वो हथियार प्रोवाइड किया, उसने दूसरी ट्राइब को हराया, एंसलेव किया और बेच दिया किसको, अमेरिकन्स को। तो अफ्रीकन ट्राइब्स को आपस में लड़वाना और उनसे ही अपने लोगों को एंसलेव करवाना, ये काम किया यूरोपियन मर्सन, यूरोपियन जो है वो मर्चेंट्स ने, ठीक है। तो यही वो पॉइंट है, समझिएगा। Slaves who were taken abroad slave ships to the Americas were primarily obtained from the African homelands by coastal tribes who captured and sold them mercenaries and armies. Themselves captured people from Africa to be transported across Atlantic and slaves for the colonies. ठीक है, तो अफ्रीकन लोगों ने ही अन्य अफ्रीकन लोगों को कैप्चर करके दिया अंग्रेजों को, ठीक है, नॉट जस्ट अंग्रेज लेकिन सभी यूरोपियंस को। Initially, slave trade was started by Por-, Portugal, but soon it was introduced by other colonizers in North America, West Indies and rest of the America. So slave trading शुरू किसने करी? पोर्टुगल ने, और फिर जो है वो धीरे-धीरे आगे फैली। अब ये इमेज देखिए, इस इमेज से सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। देख रहे हैं आप, North America, South America, Europe और अफ्रीका, ठीक है। सो देखिए यूरोप से देखिए manufactured goods and luxuries Europe से जा रही है, ठीक है। और अफ्रीका देखिए क्या जा रहा है, गन्स जा रहे हैं, क्लोथ्स जा रहे हैं, आयरन जा रहा है और बियर जा रही है, ठीक है। कहां जा रहे हैं? अफ्रीकन पोर्ट्स में। अब अफ्रीका से देखिए क्या निकल रहा है, गोल्ड, आइवरी, स्पाइसेस और हार्डवुड यूरोप जा रहा है, ठीक है। क्या क्या? गोल्ड, आइवरी, स्पाइसेस और हार्डवुड्स जो है वो यूरोप जा रही हैं। अफ्रीका में जंगल, अफ्रीका में बहुत सोना, अफ्रीका में हाथी का दांत है, अफ्रीका में मसाले हैं, वो सारे जा रहे हैं यूरोप में। और अफ्रीका से स्लेव्स जा रहे हैं अमेरिकाज, ठीक है, वेस्ट इंडीज में। और वेस्ट इंडीज के रास्ते स्लेव्स देखिए नॉर्थ अमेरिका में भी जा रहे हैं, स्लेव्स जो हैं वो 13 कॉलोनीज में भी जा रहे हैं, और यही स्लेव साउथ अमेरिका में भी आए, दिखाए नहीं हुए इस मैप में, लेकिन साउथ अमेरिका में भी आए ये स्लेव्स, ठीक है। और अमेरिका से देखिए क्या हो रहा है, अमेरिका से whale oil, fur, rice, silk, indigo, tobacco, sugar, molasses, wood, ये सब जा रहा है यूरोप में।
ठीक है। और उसके अलावा rum, iron, gunpowder, cloth, tools, ये जा रहा है सब अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका से। ये नॉर्थ अमेरिका दिखाकर जो है वो नॉर्थ और साउथ दोनों की बात की गई है। तो यहाँ से इस, इस ट्रायंगुलर ट्रेड से आप क्लियरली अंदाजा लगा सकते हैं कि स्लेव जा रहा है अफ्रीका से नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, रिसोर्सेज जा रहे हैं अफ्रीका से नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिका, और अमेरिका और अफ्रीका से कच्चा माल जो है वो जा रहा है यूरोप, और यूरोप में वो कच्चा माल प्रोसेस हो रहा है, कपड़ा बन रहा है, और कपड़ा वो वापस ले जाकर बेचा जा रहा है अफ्रीका में, ठीक है। So this was the triangular trade, ठीक है, अटलांटिक ट्रेड या ट्रायंगुलर ट्रेड इसको कहा जाता है, जिसमें क्या हो रहा है, अमेरिका, यूरोप और अफ्रीका के बीच में ट्रेड हो रहा है। अफ्रीका से लाए जा रहे हैं गुलाम यानी स्लेव, ठीक है, यूरोप कर रहा है प्रोडक्ट तैयार, ठीक है, प्रोडक्शन कर रहा है यूरोप, और अमेरिका से कच्चा माल जा रहा है कहां पर, यूरोप में, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए इमेज है, इसको ड्रॉ कर लीजिएगा, एक रफली ड्रॉ कर लीजिए, North America, South America, Europe और अफ्रीका, ठीक है। और ये ट्रेड चल रहा है, स्लेव कहाँ जा रहे हैं, कच्चा माल कहाँ जा रहा है, प्रोसेस्ड सामान कहाँ जा रहा है, देख रहे हैं आप, यूरोप से मैन्युफैक्चर्ड गुड्स निकल रहा है, और कहीं से निकल रहा है मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, कहीं से भी नहीं, ठीक है, यूरोप से लेकिन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स निकल रहा है, अमेरिका से और अफ्रीका से जा रहा है कच्चा सामान मैन्युफैक्चर होने के लिए यूरोप में, और अफ्रीका से स्लेव भी जा रहे हैं कहां पर, अमेरिका में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इमेज है आपके लिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या इसको ड्रॉ कर लीजिएगा, ठीक है, पॉज करके आगे बढ़ रहा हूं मैं। नाउ नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the slave trade came to be known as, ये जो स्लेव ट्रेड हमने देखा, this came to be known as trans Atlantic slave trade and the triangular slave trade as a triple frame consisting of America, Africa and Europe got established wise Europeans shipped the Africans across Atlantic to America. ये जो ट्रेस, ट्रांस अटलांटिक स्लेव ट्रेड कैसे हुआ, यूरोपियंस ने अफ्रीका से अमेरिका भेजे स्लेव्स, यूरोपियंस ने अफ्रीका से यूरोप में क्यों नहीं भेजे स्लेव्स? क्योंकि यूरोपियन मर्चेंट्स हैं, उन्होंने यूरोपियन पीजेंट्री को स्लेव ऑलरेडी बनाया हुआ था, उनको स्लेव्स की जरूरत नहीं थी, स्लेव्स चाहिए थे उन्हें न्यू वर्ल्ड में, ठीक है, क्यों? क्योंकि वहां की नेटिव पॉपुलेशन तो उन्होंने बीमारियों से मार दी थी, ठीक है। Initially the Atlantic slave trade was led by individual merchants, sailors and pirates who conducted the trade, but by the end of sixteen century slave trading companies had taken over.
शुरू शुरू में स्लेव ट्रेडिंग इंडिविजुअल्स ने किया, फिर धीरे धीरे बड़ी मर्चेंट कंपनियाँ डेवलप हो गई ना। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे बनी थी, बहुत सारे छोटे छोटे मर्चेंट्स थे, वो जब जुड़ गए, उन जोड़ दिए गए रॉयल चार्टर द्वारा, तो ईस्ट इंडिया कंपनी बना दी गई। तो इसी तरह स्लेव ट्रेडिंग जो है वो भी मोनोपोलाइज हुआ over the period. Trading companies ने, लाइक ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे ब्रिटेन, ब्रिटेन में जितनी भी स्लेव ट्रेडिंग हो रही थी या ब्रिटेन की तरफ से जो भी स्लेव ट्रेडिंग हो रही थी वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने मोनोपोलाइज कर ली। ठीक है। Now in the initial days coastal Africa served as ground of slave capturing as the interiors were out of bound, but by the exploration of mainland in the 19th century slave trade spread to the whole of Africa. शुरुआत में मैंने बोला ना, शुरुआत में नेटिव पॉपुलेशन को हथियार प्रोवाइड करके, जो कोस्टल ट्राइब्स है ना उनको हथियार देके उन कोस्टल ट्राइब्स ने जो मेनलैंड अफ्रीका की ट्राइब्स है उनको हराया अपने दुश्मनों को और उनको एंसलेव करके यूरोपियंस को बेचा। तो शुरुआत में जो एंसलेवमेंट है वो हार्बर्स पे हो रहा था, पोर्ट्स पे हो रहा था, लेकिन धीरे धीरे फिर मैंने आपको मैप दिखाया ना सबसे शुरू में, धीरे धीरे ये जो नील नदी है, नील नदी से लेकर साउथ अमेरिका, ठीक है, और उसके अलावा मैंने देखा सहारा वाला पूरा रीजन जो है वो फ्रेंच ने अपने कंट्रोल में किया। जो वेस्टर्न अफ्रीका वाला जो पूरा पार्ट है यहाँ पर जो है वो फ्रेंच कॉलोनीज भी हैं, अंग्रेजों की कॉलोनी भी है, स्पेनिश कॉलोनीज भी है, तो सबने एक्वायर किए हैं ये कोस्टल टाउन्स। ठीक है। The conditions of the journey across the Atlantic were inhumane and many Africans died during this journey. ठीक है, अब देखिए इन जो अफ्रीकन हैं इनको जानवरों से भी जो है वो बुरा इनके साथ सलूक किया गया, इनको मरते दम तक काम कराया गया, इनसे इनको ट्रांसपोर्ट किया जाता था जैसे आज जानवरों को किया जाता है। इनफैक्ट यूरोप में तो एक टाइम ऐसा था कि एक जू है, एक जू है जिसमें एक अफ्रीकन लोगों को रखा गया, अफ्रीकन बच्चों को रखा गया ताकि गोरे लोगों ने देख सकें कि देखिए इस तरह का जो है जानवर भी है एक। तो जानवरों से भी बुरा जो है वो ट्रीट किया गया और जिनसे कई अफ्रीकन लोगों की मौत हुई। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, बूस्ट टू स्लेव ट्रेड। अब ये स्लेव ट्रेड जो है वो धीरे-धीरे कैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड के रूप में बढ़ा, देखिएगा। Mercantilism in a way was both the cause as well as effect of colonialism. तो मैंने आपको बताया मर्केंटलिज्म में होता क्या है, प्रॉफिट बढ़ाना है ना, ठीक है, इंपोर्ट घटाना है, एक्सपोर्ट बढ़ाना है। एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए रॉ मटेरियल आपके पास आना चाहिए। रॉ मटेरियल कहाँ से आएगा? कॉन्कर्ड लैंड से। उस कॉन्कर्ड लैंड पे अगर आप पॉलिटिकल कंट्रोल कर लेंगे तो और बेटर तरीके से आप रॉ मटेरियल ला सकते हो सस्ते में, ताकि आप प्रोसेस करके जो है वो बेच सको उसे वापस। और अगर आपको मार्केट भी चाहिए, रॉ मटेरियल भी चाहिए, सो दैट मीन्स आपको कॉलोनाइज करना पड़ेगा। सो मर्केंटलिज्म से कॉलोनाइजेशन आया और कॉलोनाइजेशन होने के बाद मर्केंटलिज्म बढ़ा और यही मर्केंटलिज्म कैपिटलिज्म में कन्वर्ट हुआ है।
ठीक है। नाउ मर्केंटाइल इकोनॉमिक पॉलिसी हमने भली भांति समझी है। So mercantile economic policy were definitely an impetus for the start of colonisation. तो ये हम भली भांति समझ गए कि कॉलोनाइजेशन स्टार्ट हुआ है मर्केंटाइल, यानी कि इंपोर्ट घटाना है, एक्सपोर्ट बढ़ाना है, ठीक है। इस एजेंडा को पाने के लिए ही तो कॉलोनाइजेशन किया गया। But subsequently the benefits due to colonial exploitation further reinforce the ideology of mercantile capitalism and augmented its spread across Europe. By acquiring colonies the, and subjugating them politically, European powers implemented the policy in its fullest form. Which policy? Mercantilism policy. ठीक है, कब? जब उन्होंने पॉलिटिकली जो है वो कॉलोनीज को एक्वायर किया। मैंने आपको समझाया ही भारत में, ठीक है। पहले इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन, दीवानी मिल गई बिहार, बंगाल और उड़ीसा की, लेकिन जब उनको पॉलिटिकल कंट्रोल मिल गया तो वो अवध से भी, बुंदेलखंड के रीजन में भी उन्होंने हस्तक्षेप करना शुरू किया, और यानी कि अब वो औपचारिक तौर पे लोगों से लगान वसूल सकते थे। औपचारिक तौर पे उन्होंने पॉलिटिकल कंट्रोल करने का मतलब क्या है, मैंने आपको समझाया ना, अंग्रेजों को भारत से कच्चा माल, तैयार माल खरीदना है, तो शुरू में वो एक ट्रेडिंग कंपनी की तरह जब उन्होंने काम किया तो उनको दाम देकर खरीदना पड़ता था, है ना। लेकिन अगर आपका पॉलिटिकल कंट्रोल, अगर आप पॉलिटिकल कंट्रोल कर लेते हैं तो वो आपको खरीदना नहीं पड़ेगा, वो आपको जनता लगान के तौर पे देगी। तो पॉलिटिकल कंट्रोल करना जो है वो स्वाभाविक लगता है ना आपको, राइट। इसीलिए मर्केंटलिज्म जो है वो कॉलोनाइजेशन को प्रमोट करता ही है, ठीक है। मर्केंटलिज्म या मर्केंटाइल कैपिटलिज्म एस्टेब्लिश करना है आपको तो कॉलोनाइज करना ही पड़ेगा, पॉलिटिकल अथॉरिटी लानी ही पड़ेगी, ठीक है। Now, as a result, these countries saw a very rapid increase in trade volume while colonies suffered proportionally, obviously, ठीक है। जितना ट्रेड वॉल्यूम बढ़ा ब्रिटेन का उतना भारत में ड्रेन हुआ। सिंपल सी बात है, भारत से जितनी संपत्ति उन्होंने छीनी उतना ही ट्रेड जो है वो बढ़ा है या उतना ही प्रॉफिट बढ़ा है ब्रिटेन का, ऑब्वियसली, ठीक है, प्रोपोर्शनल है एक दूसरे के। As a result, these countries saw a very rapid increase in trade volume while colonies suffered proportionally. Europe started importing products like spices, cotton, sugar, which were new to its market and very, uh, very in very high in demand. ठीक है, अब देखिए यूरोप के पास स्पाइसेस की बहुत ज़रूरत थी और उन्होंने इंपोर्ट करना शुरू किया। They made a huge amount of profit. Even countries like Holland, which were barren internally, made a large sum of money out of colonies by providing ships for commerce to Britain and other European countries. On the other hand, impact of colonialism on the col- colonies was devastating. Civilization like Aztec and Incas were destroyed completely. Aztec और इंका जो सिविलाइजेशन है, सेंट्रल अमेरिका की एज़टेक और सदर्न अमेरिका की इंका, ये दो सिविलाइजेशंस पूरी तरह खत्म हो गई क्योंकि इनके पचानवे प्रतिशत लोग मर गए, 95% पॉपुलेशन मर गई इनकी, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। They were plundered of precious metals like gold, gold और सिल्वर। अब लोग मर गए तो उनका सारी प्रॉपर्टी जो है वो स्पेन पुर्तगाल ने छीन ली। स्पेन तो ढूंढ ही सोना रहा था, ठीक है। The indigenous population was either wiped out by new diseases और subjugated to enslavement and forced to work for the colonist in the mines and farms. Indigenous लोगों के साथ क्या हुआ, जबरदस्ती उन्हें काम करना पड़ा, सिंपल सी बात है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट आता है आपके सामने डिसीजेस जो फैली। ये सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं, बस मैं आपको दिखा रहा हूँ कि सेंटेंसेस किस तरह बनते हैं, अदरवाइज मैं सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये कॉन्सेप्ट हम जनरेट कर चुके हैं, फंडे हमने सारे समझ लिए, ठीक है। colonialism किस तरह फैला, देखिए शुरू हमने क्या समझा कि colonialism है क्या, फिर हमने देखा कि colonialism के कारण क्या हैं, फिर हमने देखा कि colonialism के इम्पैक्ट क्या हैं। अब इम्पैक्ट में हमने स्लेव ट्रेडिंग के बाद दूसरा इम्पैक्ट देख रहे हैं हम, डिसीज एंड इंडिजिनस लॉस। जो इंडिजिनस लोग थे एज़टेक और इंकाज, उनको क्या घाटा हुआ और बीमारियाँ किस तरह फैली, ठीक है। मैंने बोला ना कोलंबियन ट्रेड का एक हिस्सा है बीमारियाँ फैलना। The European society had a long history of living close to domesticated animals such as cows, pigs, sheep, goats, horses and various domesticated fowls, ठीक है, from which many diseases originally stemmed, which over the course of centuries had given them natural immunity against the diseases. European लोग ऑब्वियसली इन सब जानवरों को जो है वो पालते थे, ठीक है, और इन सब यानी कि फार्मिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो एज़टेक और इनकाज में इतना पॉपुलर नहीं था, तो जानवरों के वो ज़्यादा नज़दीक नहीं रहते थे, इसलिए उनके, उनके शरीरों में जानवरों से पैदा होने वाली बीमारी की तरफ इम्यूनिटी नहीं थी, और यूरोपियंस के शरीर में इम्यूनिटी थी डेफिनेटली, ठीक है। But the indigenous people lacked any such disease resistance. The large scale contact with Europeans after 1492 introduced novel germs to indigenous people of Americas. Epidemics of smallpox, typhus, influenza, diphtheria and measles swept the Americas subsequent to European contact, killing between 10 million to 100 million people, up to 95% of indigenous population of the Americas. पचानवे प्रतिशत लोगों को मार दिया इन बीमारियों, इनके बीमारियों के नाम आप, आप याद रखेंगे और कारण याद रखेंगे क्यों फैला, ठीक है। मैंने ये चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दी है। आगे देखिए नेक्स्ट आएगा। अब बहुत इंपॉर्टेंट एक इंपैक्ट है, वो है स्प्रेड ऑफ क्रिश्चियनिटी। क्रिश्चियनिटी फैली, क्रिश्चियनिटी फैलानी थी इसलिए कॉलोनाइजेशन करना था, कॉलोनाइजेशन हुआ और फिर क्रिश्चियनिटी फैली भी, ठीक है। देखिएगा, another important consequence of colonisation was the spread of Christianity and the ideas of modernity. Before the advent of Europeans, the indigenous population of the colonies were following their indigenous religions and traditional customs and practices, ठीक है।
खासकर इनकाज और एस्टेक्स जो है वो इनके एंशिएंट कल्चर्स चल रहे थे। इंडिया का अपना अलग धर्म था, ठीक है। Now these customs were largely based upon traditional faith and customary beliefs which were very near to orthodoxy. For example, there are certain evidences which suggest that ancient Aztecs and Incas used to carry human sacrificial rituals to please their gods for good harvest and fertility. देखिए, जो इनकाज हैं वो अभी भी हंटिंग गैदरिंग कर रहे थे कई जगहों पर। एस्टेक्स जो है वो अभी भी बहुत बहुत जो है वो पुराने तरीके से रह रहे थे। दैट मीन्स उनकी सोसाइटी में सुपरस्टिशन था। ऐसा, ऐसा ही सेम सुपरस्टिशन कैथोलिक सोसाइटी में भी था, लेकिन प्रोटेस्टेंट के आ जाने की वजह से सुपरस्टिशन के खिलाफ जो है वो आवाज़ उठी। अब यही प्रोटेस्टेंट जब पहुँचे नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, और उन्होंने देखा कि वो लोग जो हैं वो अगर वही ऑर्थोडॉक्सी कर रहे हैं, तो उन्होंने क्रिश्चियनिटी दी उन्हें कि ये लोग क्रिश्चियनिटी लो, ऑर्थोडॉक्सी से बाहर निकलो, ठीक है। देखिए, ह्यूमन सेक्रीफाइस भारत की ट्राइब्स भी देती थी, आज भी भारत में कई ट्राइब्स ह्यूमन सेक्रीफाइस का जो है वो कस्टम है, लेकिन अब नहीं दिया जाता, लेकिन आज़ादी से पहले तक रहा, ठीक है। ह्यूमन सेक्रीफाइसेस जो है वो कैथोलिक चर्च भी तो देता था, अगर कोई साइंसेस परफॉर्म करता हुआ नजर आए तो उसको क्रूसीफाई कर देना, वो भी तो सेक्रीफाइस ही है ना, in the name of God ही तो करते थे वो, ठीक है। तो उसी तरह का सेक्रीफाइशियल रिचुअल जो है वो इंकाज और एस्टेक्स का भी था। उसको जो है वो बहुत बड़े लेवल पर क्रिटिसाइज किया कि देखो ये कितने पिछड़े हुए हैं कि ये अभी भी ह्यूमन सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ह्यूमन लाइफ की कोई कीमत ही नहीं है, जबकि पिछले 200 साल पहले वहां पर यूरोप में भी यही जो है वो धड़ल्ले से हो रहा था, ठीक है। There were customs like sati in India which could be seen as legacies of orthodoxy in Indian society. Similarly India में सती प्रथा, इंडिया में नर हत्या मानव हत्या जो है वो है, ममीरा वगैरह ये सब चलता है, आज भी हो रहा है कई, कई जगहों पे तो, ठीक है। With the advent of colonizers, Christianity entered the scene and more particularly Protestant Christianity, which was a brainchild of Renaissance order of supremacy of reason. तो जो प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियनिटी है, इसने जब ये एंशिएंट कल्चर्स देखे एस्टेक्स और इंकास के, तो उन्होंने कहा कि नहीं ये छोड़ो और क्रिश्चियनिटी अडॉप्ट करो। वो जब अफ्रीका गए, अफ्रीका की ट्राइब्स को भी, अफ्रीकन जो स्लेव्स को लेकर गए, पुर्तगाल और, अ, मतलब पोर्टुगीज जो अफ्रीकन स्लेव्स को लेकर नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका गए, तो उन्होंने कहा कि अपने एंशिएंट जो धर्म है, जो भी आपके ट्राइबल कल्चर्स है, उनको छोड़िए और क्रिश्चियनिटी अडॉप्ट आपको करनी पड़ेगी। इसीलिए हमें नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में एक बहुत बड़ी संख्या में वहां के natives as well as black people जो है वो क्रिश्चियन धर्म को फॉलो करते हुए आज भी नजर आते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, as the colonisers gained political power, the influence of their religion and their materialistic philosophy guided by reason became dominant to the extent that in the course of the Christian Christianity has become most popular religion in the world. Eventually Christianity दुनिया का सबसे पॉपुलर रिलीजन बन गया। The idea of creating wealth by use of technology and trade, which is imbibed in Protestantism and the Industrial Revolution, have been embraced by the majority population of the world among with the spread of Christianity. The inter this introduced the ideas of beliefs and of modernity in the colonized world. देखिए, ये पूरा जो दो तीन पॉइंट है, इनका मतलब ये है कि जो कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड है उनको मॉडर्निटी देने के पीछे क्रिश्चियनिटी का भी हाथ है, रेनेसांस, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, इन सारी चीज़ों का हाथ है। क्यों? क्योंकि देखिए modernity, liberal, liberty, equality, justice के जो आइडिया आए हैं ये कॉलोनाइजर्स अपने साथ लेके आए हैं, यूरोपियन अपने साथ लेकर आए हैं। तो यूरोपियन अपने साथ जो है वो स्लेवरी भी लेकर आए हैं, साथ में क्रिश्चियनिटी भी लेकर आए हैं, ठीक है। तो आज अगर रिपब्लिक्स हैं South America, North America, Central, Central America में, तो वो रिपब्लिक्स या मॉडर्न टाइम्स होने का जो कारण है वो कॉलोनाइजेशन ही है। अगर कोई देश कॉलोनाइज नहीं होता तो वो मॉडर्नाइज नहीं होता, according to Europeans, right. Europe, Europeans ऐसे ग्लोरीफाई किया अपने कॉलोनाइज, वो बहुत प्राउडली बोलता है कि हमने कॉलोनाइज किया, हमने आपको मॉडर्नाइज किया, ठीक है। ब्रिटेन बहुत प्राउडली बोलता है कि इंडिया को हमने कॉलोनाइज किया, इसीलिए इंडिया जो है वो मॉडर्न टाइम्स की तरफ एंटर किया, अदरवाइज इंडिया अभी भी वही हालत होती है उसकी। सोचने लायक बात है, कहाँ तक सच है, कहाँ तक झूठ है, ठीक है, कहाँ तक जो है वो ये ऐसा कहना सही रहेगा। खैर, आज के सेशन को करते हैं यहाँ पर कंक्लूड। आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने एक बहुत बेसिक चीज़ पढ़ी कि colonialism क्या है। colonialism के मैंने आपको कारण समझाए, colonialism के मैंने आपको मायने समझाए, ठीक है, क्या मतलब है colonialism का, मैंने आपको इम्पैक्ट समझाया, और ये बेसिक आइडिया मैंने आपको काफ़ी समय से जनरेट तो कर ही दिया कि colonialism है क्या, ठीक है। सो आज हमने ऑफिशियली एक टॉपिक पढ़ा पूरा का पूरा colonialism के ऊपर। I hope आपको समझ आया होगा। अगर नहीं आया है तो पिछला सेशन देखिए, आगे आने वाले सेशन के साथ जुड़े रहिए, कहानी आपकी कनेक्ट हो ही जाएगी, ठीक है। सो आज के सेशन को यहाँ कंक्लूड करता हूँ। जो चीज़ समझ नहीं आई, जो पॉइंट अच्छा लगा, बुरा लगा, मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा। पिछले सेशन ज़रूर देखिएगा, प्लेलिस्ट एक्सेस कीजिए, study iq के चैनल पर जाइए, ठीक है, वहाँ से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या सर्च बार पर लिखिएगा यूट्यूब के मेरा नाम, ठीक है, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आप studyIQ की एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो उस पर सी एस सी के लिए एक थॉरो कोर्स अवेलेबल है, make sure you check that out, ठीक है। लिंक जो है वो आपको इस वीडियो का, इस वीडियो के नीचे उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का लिंक मिल जाएगा। आज के सेशन को मैं यहाँ खत्म करता हूँ, आगे मैं लेकर आऊँगा इसी तरह का एक, एक और टॉपिक। जुड़े रहिएगा, सेम समय पर आता है, ठीक है। थॉरली फॉलो कीजिए sessions and make sure you subscribe to this channel, ठीक है। आज के सेशन को यहाँ पर कंक्लूड करते हैं। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, टेक केयर।